A very very good evening to everyone. Welcome to the session. जय हिंद, वंदे मातरम। बहुत बहुत स्वागत है आपका Team Nishtha पर। Who all are joining, please leave a message. Nitesh, Ajit, Anjali, Aarti, Vivek, सबका बहुत बहुत स्वागत। A warm welcome, a very very good evening. जो भी मेरे साथ जुड़ रहे हैं उनका सबका स्वागत है। देखिए, आज का सेशन जो है काफी मुश्किल था प्रिपेयर करना भी, क्योंकि कौन सी इंफॉर्मेशन छोड़ी जाए कौन सी रखी जाए, इट्स अ टफ टास्क। ये Ancient History या कह लीजिए हमने हिस्ट्री की शुरुआत कर ली है। Ancient History को हमने टारगेट रखा है कि दो लेक्चर्स में हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। और देखिए, सबसे पहले तो यहाँ पर बिफोर प्रोसीडिंग फर्दर ये बता दूँ कि ये सेशन जो है रेलेवेंट रहेगा आपका, जो भी CDS की तैयारी कर रहे हैं, NDA की तैयारी कर रहे हैं, CAPF की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। इवन अगर आप बाकी स्टेट सिविल सर्विसेज के लिए या upsc के लिए तैयारी कर रहे हैं तो भी हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। अच्छा, अब यहां पर सवाल आता है कि मेरी आवाज आ रही है सब तक? Am I loud and clear? Ajay, very very good evening. तो यहां पर आज के सेशन में हम Ancient History कवर करेंगे। तो Ancient History के बारे में मैं थोड़ा सा पहले ब्रीफली बता देता हूं ताकि आपके माइंड में सबसे पहले ये क्लैरिटी हो कि हमें क्या चीजें पढ़नी है और क्या चीजें नहीं पढ़नी है, ठीक है, और किन कौन चीजों को हमें सिर्फ ब्रीफली कवर करना है। देखो, Ancient History के कंटेक्स्ट में दो तीन चीजें याद रखना। आ, किसी भी पर्टिकुलर डायनेस्टी के बारे में जब हम पढ़ते हैं या किसी भी कालखंड के बारे में पढ़ते हैं, जैसे हम मौर्यास के बारे में पढ़ेंगे, महाजन पद्स के बारे में पढ़ेंगे या फिर हड़प्पा सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ेंगे, तो उसमें आपको छह एस्पेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट देखने रहते हैं। पॉलिटिकल हिस्ट्री, ठीक है, कौन सा राजा था, किस तरीके का एडमिनिस्ट्रेशन था वहां पर, कल्चर कैसा था, रिलीजन क्या था, सोसाइटी कैसी थी, एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था, ठीक है। तो ये कुछ एस्पेक्ट्स हैं जो कि एंशिएंट और मिडिवल हिस्ट्री में आपको पढ़ने हैं, ठीक है। ये एस्पेक्ट होते हैं आपको हिस्ट्री में। अगर आप पेपर में जाकर देखेंगे, CDS का पेपर पिछले पंद्रह साल का और NDA का, CAPF का, ठीक है, क्योंकि ये तीन एग्जाम है जो हम मेन कवर कर रहे हैं। इनमें अगर आप एग्जाम्स को देखेंगे, एक डाउट है, आ, नहीं जी, अभी अभी क्लास चल रही है, अभी कैसे आप कॉल कर सकते हैं, ठीक है। सो क्लास के बाद, यस बिल्कुल क्लास के बाद आप कॉल कर सकते हैं। तो आ, मैं सो आई वाज देयर कि ये जो तीन एस्पेक्ट हैं, ठीक है, एंशिएंट और मेडिवल हिस्ट्री में, जो ये तीन एग्जाम को ध्यान में रखते हुए हमने इसको कवर किया है। और इसमें जो है हमने सबसे इंपॉर्टेंट क्या चीज कर, कवर करनी है, हमें ये देखना है कि क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं। क्वेश्चन में अगर आप देखेंगे तो पॉलिटिकल हिस्ट्री के क्वेश्चन कम पूछे जाते हैं, कल्चर, ठीक है, रिलीजन कैसा था, सोसाइटी कैसी थी, ये वाले क्वेश्चन अगर आप देखेंगे upsc ज्यादा पूछता है। ठीक है, अगर आप पिछले 15 साल के क्वेश्चंस को एनालाइज करेंगे तो बहुत ज्यादा, बहुत सारे लोगों को लगता है कि हिस्ट्री का मतलब ये राजा, उसके बाद ये राजा और इसके बाद ये राजा, ठीक है, ये हमें याद करना है। जनरली ऐसा नहीं होता है। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि इस पे नहीं क्वेश्चन पूछा गया है, क्रोनोलॉजी पे भी क्वेश्चन पूछा गया है, but it is not the sole thing which has to be asked. दूसरी चीज जो है यहां पर, अ, जो जो चीजें मैं आपको बताता जाऊंगा सेशन में ही कि कौन सी चीजें आपको याद करनी है। बहुत सारे फैक्ट्स हैं, कंप्लीटली एग्री, अ, बहुत मुश्किल होता है, बहुत सारे बच्चे छोड़ के चले जाते हैं Ancient History को, मेडिवल हिस्ट्री को, पर मैं कोशिश करूंगा कि किसी भी बच्चे ने अगर एंशिएंट और मेडिवल बिल्कुल भी नहीं पढ़ा है, अगर वो इतना भी पढ़ लेगा, मतलब 4 घंटे Ancient History और 4 घंटे मेडिवल हिस्ट्री, ठीक है, ये 8-9 घंटे, अ, जो है लेस देन 10 आवर्स अगर कवर कर लेगा तो उसके जो क्वेश्चंस के चांसेस हैं वो बढ़ जाएंगे। एक और दूसरी चीज कि एंशिएंट और मेडिवल के क्वेश्चंस पिछले कुछ सालों में काफी बड़े हैं। ठीक है, पहले ये कहा जाता था आज से 10 साल पहले, 15 साल पहले कि आप मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ के जाओ, एंशिएंट मेडिवल छोड़ जाओ। ठीक है, अगर हिस्ट्री के 15-16 क्वेश्चन या 20 क्वेश्चन पूछता है तो आप you can easily cover modern history के 15 क्वेश्चन, 5-6 क्वेश्चन एंशिएंट मेडिवल के आएंगे, आप उसको छोड़ देना। Uh, no need to invest your time into that. But recently कुछ, uh, सालों में ऐसा नहीं है। ठीक है, तो सबसे पहले आपको एंशिएंट और मेडिवल की इंपॉर्टेंस को समझना है। ठीक है, CDS, अ, सबसे पहले तो पहला ही क्वेश्चन मैं ये बोलने वाला था आपको कि जो आपका पेलियोलिथिक, मेसोलिथिक और नियोलिथिक के क्वेश्चंस जो हैं पिछले 15 साल में 3 या 4 क्वेश्चन पूछे गए हैं। So it makes no sense कि हम उस पर बहुत ज्यादा टाइम इन्वेस्ट करें। ठीक है, अ, so palaeolithic, mesolithic, neo, paleo old, meso मतलब मिडल और नियो का मतलब न्यू एज। ठीक है, तो इस तरीके से हम स्टोन एज को 3 स्टेजेस में डिवाइड करते हैं। हम आज के सेशन की शुरुआत, अ, स्टोन एज से नहीं करेंगे क्योंकि बहुत रेयरली इस पे क्वेश्चन पूछा जाता है। हम सीधा शुरुआत करेंगे हड़प्पन सिविलाइजेशन से। ठीक है जी, हड़प्पन सिविलाइजेशन से। सो सबका बहुत बहुत स्वागत है जो भी मेरे साथ जुड़े हुए हैं। तो सबसे पहले हमें इंडस वैली सिविलाइजेशन में यह समझना है कि क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं। क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं साइट से। ठीक है, सबसे ज्यादा क्वेश्चन जो इंडस वैली सिविलाइजेशन से हैं वो पर्टिकुलर साइट से पूछे जाते हैं कि जी ग्रेट बाथ कहां था, डॉग्स कहां पाए गए, ठीक है जी, कौन सी सिटी थी जिसमें सिटाडल नहीं था, ठीक है, अ, फीचर्स पूछे जाते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन के। ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। सबका बहुत बहुत स्वागत। चलो शुरुआत करते हैं। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है ये पहली अर्बन सिविलाइजेशन मानी जाती है। अर्बन सिविलाइजेशन का मतलब क्या होता है, शहरों का मतलब क्या होता है? देखिए, सबसे पहले तो <clears throat> आपको यह समझना है कि गांव और शहर का मतलब क्या होता है। गांव को और शहर को जब हम डिवाइड करते हैं on the basis of profession, अगर आप देखेंगे गाँव में तो मेन जो प्रोफेशन होता है वो प्राइमरी सेक्टर से रिलेटेड होता है। प्राइमरी सेक्टर जो हमने इकोनॉमी में पढ़ा था, जैसे कि agriculture and allied activities. Agriculture हो सकता है, पेस्टोरलिज्म हो सकता है, पशुपालन हो सकता है, माइनिंग हो सकता है, जो बेसिक, अ, प्राइमरी इंडस्ट्रीज हैं। जैसे ही आप शहर में आते हैं तब आप सेकेंडरी और सर्विसेज सेक्टर की बात करते हैं या टर्शरी सेक्टर की बात करते हैं। तो यहाँ पर आपको यह समझना है ये कब डेवलप होगा, शहर कब डेवलप होंगे, जब आपका सरप्लस होने लगेगा। ठीक है, सरप्लस से क्या होगा, कुछ लोग जो है उनको खेती करने की जरूरत नहीं पड़ेगी और वो शहरों में जाकर सेटल डाउन होने शुरू हो जाएँगे। तो पहला पॉइंट ये है कि ये पहली अर्बन सिविलाइजेशन जो है दुनिया की, नॉट जस्ट इंडिया की, दुनिया की पहली अर्बन सिविलाइजेशन इसको कहा जाता है कई बार। अब आप कहोगे कि अच्छा मतलब इतना श्योरिटी से कैसे कह सकते हैं, अभी तक वही मिली है, हो सकता है कभी कोई ऐसी खुदाई हो 10 साल 15 साल 2 साल बाद कि जी उससे पता लगे कि उससे पहले भी कोई ऐसी अर्बन सिविलाइजेशन थी। ठीक है, चलो सो, ये बाकी इसमें सिविलाइजेशन जो है मेसोपोटामिया, इजिप्ट और चाइना, उस समय पर तीन पैरेलल सिविलाइजेशन जो आपको मिलती हैं, एक मिलती है मिस्र की सिविलाइजेशन, मिस्र माने जो इजिप्ट है नाइल नदी के किनारे पर, ठीक है। दूसरी मिलती है मेसोपोटामिया, ठीक है, सुमेर सिविलाइजेशन जो कि प्रेजेंट डे इराक है, टिग्रिस और यूफ्रेट्स नदी, ठीक है, टिग्रिस और यूफ्रेट्स नदी के बीच में। और तीसरी सिविलाइजेशन मिलती है चाइनीज सिविलाइजेशन, और एक हो गया आपकी इंडस वैली सिविलाइजेशन, ठीक है। तो ये जो है चार मेन सिविलाइजेशन उस समय पर आपको मिलती हैं। तो एक सीधा सीधा क्वेश्चन बन सकता है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के पैरेलल कौन-कौन सी सिविलाइजेशंस थी, ठीक है। चलो अब इसको हम तीन फेजेस में डिवाइड करते हैं, अर्ली फेज, ठीक है, मैच्योर फेज और लेट फेज। इसमें अगर आप टाइम पीरियड को देखेंगे तो 3300 टू 2600 बिफोर कॉमन एरा, 3300 प्लस 2023 की बात कर रहे हैं तो 5300 इयर्स, मतलब लगभग साढ़े पांच साल, साढ़े पांच हजार साल पहले, ठीक है। तो ये 700 साल का पीरियड है, ये भी आप देखेंगे 700 इयर्स का पीरियड है, और ये जो है लगभग 600 साल का पीरियड है। तो 700 प्लस 700, ठीक है, प्लस 600, 2000 साल का पीरियड हो गया, ठीक है। It's not a small time period, 2000 साल, ठीक है। ओके, सो यहाँ पर ये आपको बताता है, एक क्वेश्चन आपका बहुत स्टैंडर्ड क्वेश्चन पूछा जाता है, नदरन मोस्ट साइट कौन सी है, सदर्न मोस्ट साइट कौन सी मिली है, वेस्टर्न मोस्ट साइट और ईस्टर्न मोस्ट साइट, ठीक है। तो यहाँ पर नदरन मोस्ट साइट मांडा जम्मू में, सुटका गेंडौर बलूचिस्तान में, दाइमाबाद, ठीक है, महाराष्ट्र में, और उसके बाद यूपी में जो प्रेजेंट डे हिंडन नदी, जो कह लीजिए वेस्टर्न यूपी में आलमगीरपुर, ठीक है। तो ये आपकी साइट्स हैं जो कि नदरन मोस्ट सदर्न मोस्ट साइट्स बताता है। अच्छा, अब यहाँ पर एक डायग्राम आप देख सकते हैं, ये बता रहा है कि किस तरीके से जो पहले सिविलाइजेशन थी, जो अर्ली फेज था, वो प्रेजेंट डे जो पाकिस्तान में और जो हमारा पंजाब है वहाँ तक है, ठीक है, और इंडस नदी भी है। मेन इंडस नदी के आसपास जो है, देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है किसी भी सिविलाइजेशन के लिए, पानी है सबसे इंपॉर्टेंट सिविलाइजेशन, ठीक है। ओके, अब धीरे धीरे क्या होगा आप देखेंगे यहाँ पर मैच्योर फेज में क्या हुआ, जो है ये जो प्रेजेंट डे गुजरात है, सिंध वाला रीजन जो है पाकिस्तान में, वहाँ पर जाकर सेटलमेंट शुरू हुई। और उसके बाद आप देखेंगे वेस्टर्न यूपी भी जो है इसमें कवर होता है, ठीक है। फिर धीरे धीरे क्या होता है कि जो, जो सबसे इंपॉर्टेंट नदी कही जाती है सरस्वती, है ना, गंगा यमुना सरस्वती, सरस्वती जो है यहाँ पर क्या होता है, जिसका रेमिनेंट्स के रूप में हम घग्गर नदी कहते हैं, वो जो है यहाँ पर लुप्त होती है। और ये एक बहुत बड़ा कारण माना जाता है इसके डिक्लाइन का भी, ठीक है, इसके इंडस वैली सिविलाइजेशन के डिक्लाइन का। अच्छा, अब सवाल आता है कि थ्योरी ऑफ ओरिजिन, ठीक है, इसको लेकर बहुत सारी थ्योरीज हैं, इस पे क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, तो इस पे बहुत ज्यादा फैक्ट्स को रटने की जरूरत नहीं है। जहाँ फैक्ट्स को रटना है, जहाँ पर थोड़ा सा याद करने वाली चीजें हैं, वो मैं बताता चलूँगा। ये समझने की जरूरत है कि किस तरीके से बहुत सारी थ्योरीज यहाँ पर आती हैं। वो देखो तीन चार थ्योरीज हैं। मेन एक थ्योरी ये कहती है कि ये जो है जो आपका साइबेरिया, साउथ साइबेरिया से आए, ठीक है, जो ये जो लोग थे, ठीक है, कुछ लोग कहते हैं कि जी ये जो है सेंट्रल एशिया के लोग, सेंट्रल एशिया से आते हैं, आर्यंस की बात भी की गई। कुछ लोगों ने कहा कि हड़प्पा सिविलाइजेशन से ही फर्दर जो है आर्यंस डेवलप होते हैं। तो इसकी ओरिजिन को लेकर अभी तक कोई कहानी हमें क्लियर नहीं है, ओरिजिन क्लियर नहीं है। Previously linked to pre Harappan stages suggest that they are a distinct genetic makeup. और रिसेंटली ये भी कहा गया कि साउथ इंडिया के अगर जब जेनेटिक मेकअप को देखा गया तो वो भी काफी हद तक मिलता जुलता है इस पर्टिकुलर से। तो ये भी स्टोरी है कि जी यहाँ से साउथ की तरफ गए। तो अगेन इस पे ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये अभी भी क्लियर नहीं है। आगे चलते हैं, ये इंपॉर्टेंट है आपका, फीचर्स इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फीचर में सबसे पहले आता है डिवीजन इन सोसाइटी। सोसाइटी में तीन तरीके के लोग थे, एक थे रूलर्स, ठीक है, एक हो गया आपका मर्चेंट क्लास, और एक हो गया रूल्ड पीपल, जो आम जनता है, मैंगो पीपल, ठीक है। Urban with three social, rulers, merchants and labourers. अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे एक specialisation of labour, division of labour मिलता है, मतलब सबका काम तय था, ठीक है, कि हाँ जी ये इसका काम है, ये इसका काम है। अब अगर हम एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें, एडमिनिस्ट्रेशन जो है सबसे खास था हड़प्पन सिविलाइजेशन का, क्योंकि यूनिफॉर्मिटी बहुत अच्छी थी। मतलब कि अगर वेट्स एंड मेजर्स की बात करें वो यूनिफॉर्म है, घरों का पैटर्न यूनिफॉर्म है, ग्रिड पैटर्न पर सारी चीजें बनी हुई हैं। तो इतनी बड़े एरिया में एज फार एज जम्मू और एज फार एज गुजरात, जिसमें कि काफी ज्यादा डिस्टेंस है, उसमें आपको जब चीजें सिमिलर मिलती हैं, ये शो करता है कि एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो बहुत अच्छे से चलती थी उस समय पर। चलिए, उसके बाद आपका अगर क्लोथिंग की बात करें तो कॉटन और वूल जो है यहाँ पर आपको मिलता है। सीधा सीधा क्वेश्चन पूछ लेगा कि यहाँ के लोगों को कॉटन और वूल के बारे में पता था। अब देखो, गर्मी का गर्म, गर्म इलाका है, हम जो है एक सब ट्रॉपिकल कंट्री है, तो कॉटन की सबसे इंपॉर्टेंट जरूरत है, तो यहाँ पर आपको कॉटन मिलता है। इसी पर्टिकुलर एरिया में सर्दियों में ठंड में बहुत अच्छी ठंड भी रहती है, तो वूल की भी जरूरत है, ठीक है। और इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर क्योंकि कॉटन था, वूल था, तो ये बताता है कि वीविंग टेक्निक्स अच्छी डेवलप हम कर चुके थे, ठीक है। फूड हैबिट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको अगर आप पंजाब वाले रीजन में जो आज भी है, पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न यूपी में अगर आप देखेंगे तो आपको क्या मिलता है, गेहूँ, ठीक है, गेहूँ और जौ मिलता है खाते हुए, जौ बारले, ठीक है। पर जैसे ही आप सिंध वाले इलाके में और गुजरात वाले इलाके में आते हैं तो वहाँ पर आपको क्या मिलता है, राइस कल्टीवेशन मिलता है। तो यहाँ पर वीट भी था, बार्ले भी था, राइस कल्टीवेशन के आपको सब जो है यहाँ पर मिलते हैं, इवन मिलेट्स भी यहाँ पर मिलता है। Fish and shellfish were also commonly consumed, ठीक है। तो आ, कह सकते हैं कि जहाँ पर नदी है, नदी में आपको फिश और फिश भी कंज्यूम, इसके आपको कंजम्पशन के कुछ साक्ष्य मिलते हैं। रिसेंट एविडेंस ये भी सजेस्ट करते हैं dairy was also part of Harappan diet, ठीक है, डेयरी भी जो है इसका पार्ट था। एडवांस एग्रीकल्चरल टेक्निक्स आपको मिलती हैं, इरिगेशनल टेक्निक्स मिलती हैं, यहाँ पर प्रॉपर इरिगेशन भी होता था, पानी क्योंकि नदियों से जो है किस तरीके से पहुँचाया जाता था, प्रॉपर एक ड्रेनेज सिस्टम स्टैब्लिश था। रिलीजन की बात करें तो रिलीजन आपको एज सच मंदिर नहीं मिलते हैं या कोई रिलीजियस प्लेस नहीं मिलती, बट हाँ यहाँ पर आइडियोलेट्री मतलब एक मूर्ति पूजा होती थी। जैसे कि आप देख सकते हैं मदर गॉडेस आपको मिलता है, पशुपति योगी जो है योगिक पोस्चर में यहाँ पर देखने को मिलते हैं, ठीक है। ये देख लीजिए, ये पशुपति योगी पोस्चर में ये मदर गॉडेस, ठीक है, तो ये यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। उसके बाद अगर हम स्क्रिप्ट और लैंग्वेज की बात करें तो स्क्रिप्ट जो थी वो पिक्टोग्राफिक थी, पिक्चर्स को यूज किया गया था, ठीक है, वो अभी तक डिसाइफर नहीं की जा सकी है, क्योंकि जिस दिन हम इसको डिसाइफर कर पाए तो बहुत अच्छे से बहुत सारी चीजें जो हैं क्लियर हो पाएँगी हड़प्पन सिविलाइजेशन को लेकर। तो वर्ड्स भी थे, साउंड सिंबल्स, और यहाँ पर ये चीज जो है अभी तक डिसाइफर नहीं की गई, बस आपको इतना ही ध्यान रखना है। पिक्टोग्राफिक जो है यहाँ पर क्या थी, जो है इसकी स्क्रिप्ट थी। डिसाइफर जैसे मैंने आपको बताया ये अभी तक नहीं की गई है। नेक्स्ट आपका चलते हैं बिलीफ्स की बात। अच्छा, रिलीजन में एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ग्रेट बाथ। जैसे कि आज भी आप कह सकते हैं कि ब्रॉडली हिंदू कल्चर में आपको ये चीज देखने को मिलती है कि स्नान जो किया जाता है, ठीक है, नदी में, इंपॉर्टेंट जो भी रिवर्स हैं उनमें जो है उस तरीके का कंसेप्ट आपको यहां पर भी देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है बिलीफ की अगर हम बात करें तो एक अनसीन फोर्सेस को लेकर कहीं ना कहीं बिलीव था, स्पिरिट्स को लेकर बिलीव था, ठीक है। Evidence by the use of amulets, ताबीज बांधना, ठीक है, जैसे ताबीज या धागा बांधा जाता है, ठीक है, उस तरीके की चीजें जो है यहां पर आपको देखने को मिलती हैं। वो कैसे पता लगता है? क्योंकि यहां पर जो, जो कह लीजिए प्रीस्ट है, प्रीस्ट जो आज भी शॉल ड्रेप किया जाता है, यहां पर आप देख सकते हैं जो है एम्यूलेट या जिसको जैसे मैंने आपको कहा ताबीज या धागा बांधना, वो जो प्रैक्टिस है वो आपको यहां पर मिलती है। नेक्स्ट हम चलते हैं बरियल प्रैक्टिसेस पर। बरियल प्रैक्टिसेस में आपको एक कॉमन चीज बाकी सिविलाइजेशन जो उस समय की सिविलाइजेशन है उसमें भी मिलती है कि बहुत सारी चीजें, सस्ती चीजें जो हैं वो रख दी जाती थी व्यक्ति के साथ में। ये इस चीज को दर्शाता है कि लोगों को लगता था कि इसके बाद भी कोई लाइफ है, ठीक है, लाइफ आफ्टर डेथ है, ठीक है। सो ये पोजीशन नॉर्थ टू साउथ होती थी, ठीक है। एक्सटेंडेड ह्यूमिनेशन, फूड, पॉटरी मतलब बर्तन, ठीक है, ज्वेलरी, ये चीजें जो है साथ में रखी जाती थी। और graveyard within the settlements, ये सारी चीजें जो है यहां पर होती थी। और यहां पर अगर हम देखें हड़प्पन जो बरियल्स हैं वो इस चीज को बताता है कि यस, जैसे मैंने आपको कहा कि ये चीजों की जरूरत आफ्टर डेथ भी हो सकती है, ये बाकी सिविलाइजेशंस में भी मिलता है। नेक्स्ट आता है एग्रीकल्चरल इकोनॉमी। एग्रीकल्चरल इकोनॉमी में अगर हम बात करें तो गेहूं, जौ, चावल, ठीक है, खजूर, ठीक है, सरसों, कपास, ये सारी चीजें आपको मिलती हैं, ठीक है, ये सारी चीजें मिलती हैं। इससे आपको यहां के फूड हैबिट्स के बारे में पता लगता है। और कपड़े, क्योंकि कॉटन जो है और वूल के साक्ष्य भी यहां पर मिलते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहां पर आपको वुडन प्लोशेयर, मतलब ये आपको पता लगता है कि किस तरीके से हल जो है खेतों को जोता जाता था। इरिगेशन जो है यहां पर आपको मिलते हैं, कुएं मिलते हैं, खासकर जो राजस्थान वाला इलाका है जहां पर पानी की कमी है वहां पर कुएं जो है आपको मिलते हैं। उसके अलावा डैम्स और कैनाल्स भी आपको देखने को मिलते हैं। ये सजेस्ट करता है कि एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस एडवांस थी, मतलब कोई प्रिमिटिव स्ट्रक्चर में नहीं था, सिर्फ ये नहीं था कि आप सिर्फ रेनफॉल पर डिपेंड कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद अगर हम मैन्युफैक्चरिंग, देखो मैंने आपको क्या कहा, अर्बन सिविलाइजेशन थी। अर्बन सिविलाइजेशन का मतलब क्या है? अर्बन सिविलाइजेशन का मतलब है कि लोग जो है अर्बन एरियाज में रह रहे हैं, सेकेंडरी और सर्विस सेक्टर में काम कर रहे हैं। सर्विस सेक्टर तो ऐसा नहीं है कुछ खास, मैन्युफैक्चरिंग में काम कर रहे हैं। तो किस चीज की मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं? तो ये है मैन्युफैक्चरिंग, जैसे कि आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स, जो मतलब उस समय के कह लीजिए अमीर लोग होंगे, जो रूलर क्लास होगी, मर्चेंट क्लास होगी, ये ट्रेड हो रहा है। इस चीज के भी हमें साक्ष्य मिलते हैं कि मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन के साथ, इजिप्ट की सिविलाइजेशन के साथ इंडस वैली सिविलाइजेशन का ट्रेड होता था। उनकी सील्स जो है यहाँ पर मिलती हैं। सो टेराकोटा, बीड्स, मालाएँ बनानी, ठीक है, ये हम देखेंगे कहां कहां पर है, इसको समझेंगे, याद करेंगे आज की सेशन में। गोल्ड, सिल्वर, ये सारी चीजें आपको यहाँ पर मिलती हैं। तो ये चीज क्या शो करता है कि कुछ लोगों के पास मतलब एग्रीकल्चरल सरप्लस है, आप खाने की कोई दिक्कत नहीं है, तो कुछ लोग जो है अपने आप को एक ऑल्टरनेटिव प्रोफेशंस फॉलो कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, और उनके पास सरप्लस इतना है कि वो लग्जरीज को भी एंजॉय कर रहे हैं जो उस समय की लग्जरीज हैं, ठीक है। तो ये, इससे आपको ये भी पता लगता है कि मेटलर्जी बहुत अच्छे से, क्योंकि यहाँ पर आपको ब्रॉन्ज भी मिलता है, ठीक है, डांसिंग गर्ल का एक कह लीजिए कल्चर मिलता है। ये भी इस चीज को शो करता है कि किस तरीके से मेटलर्जी काफी ज्यादा डेवलप हो चुकी थी। हाई कॉपर यूजेज, और ये जो है इस चीज को शो करता है कि कॉपर, ब्रॉन्ज, ये मेटल्स जो हैं यूज करने शुरू करते थे। पॉटरी, ये आपका क्वेश्चन पूछा गया था, अभी रिसेंटली पूछा गया था पेपर में। रेड एंड ब्लैक पॉटरी शो की गई है। रेड एंड ब्लैक पॉटरी का मतलब होता है कि देखो रेड कलर, गेरुआ कलर का जो है बर्तन है और उस पर ब्लैक कलर की पॉटरी की गई है। उसके बाद अगर आप देखेंगे बाद में चलकर जो है इस पॉटरी में थोड़ा ग्लॉसीनेस आनी शुरू हो गई, कहते हैं ना कि चमकीला या कह लीजिए थोड़ा सा फिनिश आना शुरू हो गया, ठीक है। सो uh, इसके बाद आप देखेंगे incised pottery, perforated pottery. Incised pottery का मतलब होता है कि कारीगरी आप वहाँ पर करने लगे। पर, परफोरेटेड का मतलब है छेद, ठीक है, उसमें किसी भी तरीके के शेप्स बनानी है वो बनानी शुरू कर दी। ये स्किल्स को दर्शाता है कि आप जो है हायर स्किल्स को अचीव कर चुके हैं, ठीक है। उसके बाद आपका आता है ट्रेड, जैसे मैंने आपको बताया कि Mesopotamia, Central Asia, Persia, Afghanistan, Oman, Bahrain, इनके साथ आपका ट्रेड होता था। ट्रेड जो है मेनली बार्टर सिस्टम के थ्रू होता था। एक्सपोर्ट जो हम चीजें करते थे वो था जैसे टीक वुड है, स्लेट, लेड, कॉपर जो मिनरल्स हैं। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट जो स्टोन्स हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट स्टोन्स जो हैं वो हम क्या करते थे, इंपोर्ट किया करते थे, ठीक है। तो ये कुछ पर्टिकुलर रीजंस है, बस इतना ही आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा weights and measures, weights and measures में अगर आप ध्यान देंगे तो बहुत ज्यादा सिस्टमेटिक था। If you see binary system one two four eight, हर एक चीज जो है वेट्स एंड मेजर्स में एक बहुत स्टैंडर्डाइज्ड चीजें थी, ठीक है, वन टू फोर एट सिक्सटीन इस तरीके से ये चलता था। And based on foot length proper measure की गई थी, और इस ये आपको कॉमन मिलती है पूरी इंडस वैली सिविलाइजेशन में।
ठीक है, consistency across the Indus valley civilization. ये एक बहुत रिमार्केबल फीचर है। ये इस चीज को शो करता है कि बहुत ज्यादा कंट्रोल था पूरी की पूरी सिविलाइजेशन पर। नेक्स्ट आपका हड़प्पन सील्स की बात करें, ठीक है, रेक्टेंगुलर, ठीक है, और इसमें एनिमल्स इंस्क्रिप्शंस भी मिलती हैं, बोट भी मिलती है, तो ये शो करता है कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंस को, ठीक है, इंपॉर्टेंस को शो करता है एनिमल्स की और ट्रेड की इंपॉर्टेंस को उस सिविलाइजेशन को शो करता है। हड़प्पन सील्स, तो ये हो गया। चलिए अब हम डिक्लाइन की अगर हम बात करें तो डिक्लाइन को लेकर बहुत सारे फैक्टर्स हैं। अगेन कोई क्लियर रीजन अभी तक नहीं पता है। कुछ लोग कहते हैं कि घग्गर रिवर या जिसको हम सरस्वती रिवर की बात करते हैं, अर्स्टवाइल जो सबसे इंपॉर्टेंट नदी कही गई है, वो जो है सूखना शुरू हो गई और लोग जो हैं ईस्ट की तरफ, यूपी की तरफ जो है धीरे धीरे मूव करना शुरू कर गए। कुछ लोग कहते हैं कि बहुत बड़े फ्लड्स आए हैं, ठीक है, बहुत कम रेनफॉल थी, सूखा पड़ा, इकोलॉजिकल डिस्टर्बेंसेस हुए, आर्यन इन्वेजन हुआ है, ये एक बड़ी थ्योरी कही जाती है, अर्थक्वेक, नेचुरल क्लैमिटी। तो ये कुछ रीजंस हैं, इसमें आपको ये याद करने की जरूरत नहीं है, नहीं पूछा गया है पेपर में, ठीक है, just have a look. Okay, now अब थोड़ा सा चलते हैं हम एक एक करके जो भी इंपॉर्टेंट साइट्स थी और उनमें आपका क्या-क्या चीजें मिली हैं, ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडस वैली सिविलाइजेशन में जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है वो यही है। देखिए सबसे पहले बात कर लेते हैं हड़प्पा, जो कि रावी नदी पर है। सबसे पहले तो आपको यह समझना है कि ये पहली साइट है, इसीलिए नाम हड़प्पा सिविलाइजेशन कहा जाता है। रावी नदी के किनारे पर है, तो ये कौन सी जगह होगी? पंजाब, <coughs> जो प्रेजेंट डे पंजाब है, पाकिस्तान वाला पंजाब, तो वहाँ पर ये आपको साइट मिलती है। अच्छा, अब ये बताओ कि जब आप हड़प्पा की बात करोगे तो आपको क्या मिलेगा? वीट मिलेगा, ठीक है। So first discovered Indus valley civilization, ठीक है, यहाँ पर granaries, evidence of diverse burial practices, तो ग्रेनरीज मिलती हैं, वीट सरप्लस है, बढ़िया खेती है, प्लेन इलाका है, नदी है, पानी है, सब कुछ है, तो सरप्लस है। सरप्लस को रखने के लिए क्या चाहिए होगा? ग्रेनरीज चाहिए होंगी, ठीक है, जहाँ पर आप सरप्लस एग्रीकल्चर प्रोडक्शन को सेव कर लोगे, ठीक है। Evidence of diverse burial practices आपको मिलता है, coffin burial, R thirty seven type, इसमें बहुत ज्यादा जाने की जरूरत नहीं है, एच टाइप बरियल, ठीक है, आर थर्टी सेवन बरियल और सीमेट्री एच टाइप, और एक रेड सैंडस्टोन टॉर्सो स्कल्पचर आपको यहाँ पर मिलता है, ठीक है। ये रेड सैंडस्टोन स्कल्पचर जो है यहाँ पर मिलता है। आप ऐसे समझ लीजिए कि, अ, पंजाब में बहुत अच्छा एग्रीकल्चर है, थोड़ा सा लोग हेल्दी हैं, ठीक है, तो बड़ा सा पेट जो है यहाँ पर दिखाया गया है, ठीक है, तो ये यहाँ से आप इसको याद कर सकते हैं। मोहनजोदाड़ो नेक्स्ट जो साइट आती है, सबसे बड़ी साइट आती है, वो आती है इंडस नदी पर मोहनजोदाड़ो। ये आप कह सकते हैं प्रेजेंट डे जो सिंध वाला रीजन है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है सबसे इंपॉर्टेंट, ग्रेट ग्रेनरी, ये भी इंडस नदी के किनारे पर है, बहुत अच्छी साइट है, बहुत कह लीजिए एग्रीकल्चरली बहुत प्रोडक्टिव है, तो यहाँ पर आपको बहुत ग्रीनरीज मिलती हैं सरप्लस प्रोडक्शन के लिए। Largest building, diverse artefacts, Pashupati seal, ठीक है। अब यहाँ पर इसको याद रखने का तरीका याद कर लेते हैं। इसमें क्या है कि एक, अ, इस तरीके से ऐसे याद रखो कि वहाँ पर लड़ाई हुई, अ, एक नाच गाना हो रहा था जिसको एक्सेप्ट नहीं किया गया, वहाँ पर लड़ाई होती है, ठीक है, शिवजी आते हैं, पशुपति सील, और वहाँ पर फिर जो है सब लोग पश्चाताप करते हैं ग्रेट बाथ में जाकर, ठीक है, ग्रेट बाथ में जाकर नहाते हैं और कहते हैं कि हम ऐसा काम नहीं करेंगे असेंबली हॉल में बैठकर, ठीक है। और वहाँ पर जो है बहुत सारे मिरर्स, नीडल, सॉ ये रखा जाता है वहाँ पर, लाइक अलग-अलग काम करने के लिए। सौ, अ, नीडल जो है महिलाओं के लिए ताकि वो अपने कपड़े वपड़े बना सके, सौ जो है आरी या कह लीजिए इक्विपमेंट्स रखे जाते हैं, बाकी जो मेल मेंबर्स हैं वो अपना काम कर सके। पॉसिबल एविडेंस ऑफ कंफ्लिक्ट, ठीक है, तो कंफ्लिक्ट हुआ, ठीक है, कंफ्लिक्ट के आपको एविडेंस मिलते हैं, जिसकी, अ, अ, डांसिंग गर्ल स्टैट्यू मैंने आपको बताया, वहाँ पर डांसिंग गर्ल कर रही है। फिर उसके बाद लोग पश्चाताप करते हैं, पशुपति सील लगाई जाती है, एक, अ, हॉल बनाया जाता है, हॉल में लोग आकर काम करते हैं, ठीक है, कई सारे टूल्स मिलते हैं आपको, ठीक है, नहाकर फिर वो ये डिसाइड करते हैं कि हम ये काम दोबारा नहीं करेंगे। तो this is how the story goes like this, ठीक है। ये याद रखने के लिए मोहनजोदाड़ो की अलग-अलग क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ पर मिली हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट हम चलते हैं लोथल, ठीक है, लोथल, लोथल कहाँ पर है? गुजरात में। तो सबसे पहले आपको यह समझना है कि Gujarat first tidal dockyard, evidence of double burial आपको यहाँ पर मिलता है, राइस कल्टीवेशन मिलती है, ठीक है, राइस कल्टीवेशन क्योंकि गुजरात का इलाका है, अ, पानी का इलाका है, आसपास में पानी है वहाँ पर, ठीक है। बीड मेकिंग, वहाँ पर क्या बन, बन रहा है? बीड्स, मालाएँ बन रही हैं, क्योंकि पोर्ट के पास है, पोर्ट से आप क्या करोगे? एक्सपोर्ट करोगे, इजिप्ट को, मिस्र को, अ, एक्सपोर्ट करोगे, अ, जो सुमेर सिविलाइजेशन है, ठीक है, उसको एक्सपोर्ट करोगे। बोट मॉडल्स, ठीक है, बोट मॉडल्स यहाँ पर आपको मिलते हैं। कॉटन, गुजरात में क्या होता है? कॉटन होता है, तो कॉटन का ट्रेड आपको देखने को मिलता है। यूनिक सील्स, क्योंकि जो भी सामान होगा उस पर सील लगाई जाएगी कि ये मेड इन इंडिया या मेड इन हड़प्पन सिविलाइजेशन या made in Indus valley civilization है, मेड इन लोथल है basically. Potential links to Egypt, painted pottery, uh, narratives आपको देखने को मिलते हैं। Possible evidence of advanced medical practices, भाई कोई जहाज पर जो सामान लेकर आया, ठीक है, अ, बेशक वो इजिप्ट से आ रहा है या यहाँ से जा रहा है, तो अगर जो आ रहा है उसको रास्ते में कुछ बुखार हुआ, सी में जो बहुत सारी बीमारियाँ होती हैं समुद्र में, उसको आते ही क्या मिला? डॉक्टर मिला, ट्रीटमेंट मिला, ठीक है। तो this is how the Lothal की स्टोरी गोज लाइक, ठीक है। लोथल की स्टोरी क्या है कि वहाँ पर आपको चावल मिलेगा, ठीक है, वहाँ पर आपको बीड मेकिंग मिलेगा क्योंकि पोर्ट के पास है, वहाँ से आपको एक्सपोर्ट करना है, आपको सील्स मिलेंगी वहाँ पर, ठीक है, पोटेंशियल लिंक टू इजिप्ट। फिर वहाँ पर आपको बहुत बढ़िया पॉटरी, बर्तन मिलेंगे, ठीक है, अच्छे बर्तन मिलेंगे क्योंकि वो भी एक्सपोर्ट करने हैं। ये सारी चीजें वहाँ पर मिल रही हैं। नेक्स्ट है ढोला वीरा, ढोल बजाओ वीरा आया है, ठीक है, वीरा मतलब बड़ा भाई आया है, ठीक है, ढोल बजाओ वीरा आया है। चलो अब इसको देख लेते हैं। <clears throat> तो मतलब ढोल बजाओ वीरा आया है मतलब वीरे की शादी है, ठीक है, बड़े भाई की शादी है। So diverse artefacts, gold rings, ठीक है, शादी है तो गोल्ड, ठीक है, ये तो अब इंडिया का कल्चर है। So showcasing all three cultural phases, ठीक है, यहाँ पर आपको तीन वो मिलते हैं। जैसे देखो इंडस वैली सिविलाइजेशन में एक सीटाडेल मिलता है, सीटाडेल होता है अपलिफ्टेड स्ट्रक्चर, एक है लोअर स्ट्रक्चर। अपलिफ्टेड स्ट्रक्चर में जनरली कहा गया कि ग्रेनरी है, यहाँ पर जो रूलर्स हैं वो रहते होंगे, जो बड़े कह लीजिए सोसाइटी में बड़े लोग हैं वो रहते हैं, और एक हो गया लोअर पार्ट जहाँ पर आम लोग रहते हैं। इस में जो है आपको क्या मिलता है, धोलावीरा में तीन जगहें मिलती हैं। तो इसको ऐसे समझ लो, एक पर्टिकुलर जगह में ग्रैंड पेरेंट्स रह रहे हैं, एक जगह पेरेंट्स रह रहे हैं और एक बच्चों के लिए है अलग से, ठीक है, खेलने वेलने के लिए टॉय। तो तीन स्ट्रक्चर मिलते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये यहाँ पर इस तरीके से याद किया जा सकता है। Well planned urban layout divided into three sections, ये मैंने आपको बता दिया, थ्री सेक्शंस आपको मिलते हैं। तीनों कल्चरल फेजेस हैं, मतलब तीनों कल्चरल फेजेस मतलब ग्रैंड पेरेंट्स, पेरेंट्स और बच्चे सब मिल रहे हैं। एडवांस्ड वाटर मैनेजमेंट सिस्टम, अब क्या है कि क्योंकि शादी है तो शादी के समय पर आपको पानी की मैनेजमेंट करनी, बहुत सारे लोग इकट्ठा होंगे, बहुत सारा पानी चाहिए होगा, बहुत सारा खाना बनना है, बहुत सारी चीजें हैं, तो उसका अरेंजमेंट किया गया है। Dams, irrigation reservoirs, evidence of maritime trade link to Mesopotamian civilization, ठीक है। तो ये जो है आपको उसके बाद ट्रेड के जो है आपको यहाँ पर मिलते हैं साक्ष्य। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज ये एक साइट है, ठीक है। तो ये कहाँ पर है आपका, गुजरात में। ढोल बजाओ, वीरा आया है, शादी है, गोल्ड चल रहा है वहाँ पर, तीनों कल्चरल फेज मिलते हैं, तीन सेक्शंस में डिवाइड है पूरा का पूरा सिटी में सिर्फ दो पार्ट नहीं है, जैसे जनरली बाकी सिटीज में था, एक सीटाडेल था, एक लोअर पार्ट था, यहाँ पर तीन पार्ट मिलते हैं, ठीक है। तो ये एक स्टोरी बन गई जिससे कि आपको ये याद रहेगा। नेक्स्ट है आपका राखी गढ़ी, ठीक है, राखी गढ़ी। अब राखी गढ़ी क्या है, हरियाणा में है, ठीक है। हरियाणा में क्या है, बहुत बड़ा खेत है और उस बड़े खेत की सुरक्षा करनी है। सुरक्षा कौन करेगा, उसकी सुरक्षा करेगा डॉग, ठीक है। उस बड़े मतलब कह लीजिए खेत की जिसमें घर भी है, उसकी सुरक्षा कौन करेगा, डॉग। तो राखी कौन कर रहा है, डॉग कर रहा है, ठीक है, वफादार जानवर है। टेराकोटा प्रोडक्शन, अब यहाँ पर यह भी कहा गया कि ये कुछ लोग कह रहे हैं कि राखी गढ़ी जो है हो सकता है हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो से भी बड़ा हो, ठीक है, एक्सटेंट में। तो ये पॉसिबिलिटी है क्योंकि प्लेन इलाका है, बड़ा शहर हो सकता है। सरस्वती नदी, घग्गर नदी हरियाणा, ठीक है, तो ये सबसे बड़ी नदी जो है वहाँ पर मानी गई है उस समय की। और इसमें जो है आपको टेराकोटा प्रोडक्शन, अब बड़ा शहर है, बड़ा कह लीजिए, तो उसमें एग्रीकल्चर भी होगा, उसमें टेराकोटा प्रोडक्शन भी होगा।
उसके बाद जो है abundant painted pottery, painted lack of final IVC potential. हाँ, आपको फाइनल फेज नहीं मिलता। क्यों नहीं मिलता? क्योंकि ये राखी गढ़ी जो है सरस्वती नदी का फाइनल फेज में क्या हो गया, सूख गई नदी, ठीक है, सूख गई नदी, तो ये जो है फाइनल फेज इसमें नहीं मिलता है। जो लास्ट फेज है हड़प्पन सिविलाइजेशन का वो यहां पर आपको नहीं मिलता है, ठीक है। अ, समझ आ रहा है, याद हो रहा है कहानी से, ठीक है, छोटी छोटी सी कहानी बनानी पड़ेगी तभी याद रहेगा पेपर में, नहीं तो फिर वो कंफ्यूजन रहती है पेपर में, ठीक है। So decline, drying up of Saraswati river. Okay, next आता है आपका चन्नू दाड़ो, ठीक है। चन्नू दाड़ो क्या है? चन्नू दाड़ो है, अ, गाना नहीं है चन्ना मेरेया मेरेया, ठीक है। तो चन्ना मेरेया मेरेया इज लाइक सूफी सॉन्ग। तो सूफी क्या कहते हैं कि सब बराबर हैं जी, ठीक है, अ, सूफी या कह लो, ठीक है, तो वो कह रहे हैं कि कोई ऊपर नीचे नहीं है, कोई बड़ा छोटा नहीं है, ठीक है। तो बड़ा छोटा नहीं है मतलब कोई सीटाडेल नहीं होगा, कोई लोअर टाउन नहीं होगा, सब बराबर रहेंगे। कोई ऐसा नहीं है कि थोड़ा ऊपर वाले प्लेटफॉर्म पे रह रहा है, कोई नीचे रह रहा है, ठीक है। तो ये एकमात्र ऐसी साइट है चन्ना मेरिया मेरिया चन्ना दाड़ो, ठीक है, जहां पर आपको कोई सीटाडेल नहीं मिलता है। सो, यहां पर क्या है, only Indus valley civilization with city with without citadel. और यहां पर आपको क्या मिलता है, कॉटन टेक्सटाइल। अब सब लोग क्योंकि सूफी हैं, सब लोग बराबरी में विश्वास कर रहे हैं कि सब कॉटन पहनेंगे, कोई ऊंचा नीचा नहीं है, सिंपल सादे कॉटन के कपड़े पहनेंगे, ठीक है, ओके। और सब तांबे के बर्तन यूज करेंगे, कॉपर के बर्तन यूज करेंगे, ठीक है। तो आ, कोई ऊपर नीचे नहीं है, कोई सीटाडेल नहीं है, सब बराबर हैं। चन, चन्ना मेरिया मेरिया गाना गा रहे हैं सब, और कह रहे हैं कि सब कॉटन का यूज करेंगे और सब कॉपर का यूज करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका चन्नू दाड़ो इंडस नदी पर। नेक्स्ट हो गया आपका कालीबंगन, काली ब्लैक बैंगल्स, ठीक है। ब्लैक बैंगल्स कहां पर है? कालबेलिया डांस। कालबेलिया डांस कहां पर है? राजस्थान में। राजस्थान में क्या है? पानी की कमी है। पानी की कमी से आप कैसे मतलब ठीक कर सकते हो? कुआं जो है, कुआं होगा वहां पर, कुआं होगा ताकि जब पानी की जरूरत हो वहां से आप पानी ले लें, ठीक है। तो जहां जहां पानी होगा वहां पर लोग रहना शुरू कर देंगे। <coughs> तो कालीबंगन में इंडिविजुअल वेल्स मिलते हैं आपको, अलग से कुएं मिलते हैं, घर में कुआं मिलता है, क्योंकि वहीं वहीं पे तो लोग सर्वाइव कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या, क्या है ह्यूमन सर्वाइवल के लिए? सबसे इंपॉर्टेंट चीज है पानी, ठीक है। तो पानी होना चाहिए, घर में पानी है राजस्थान में, कालबेलिया डांस, ओके। अब क्योंकि खेती पानी कम है तो खेती के लिए मिक्स्ड क्रॉपिंग के आपको एविडेंस मिलते हैं। आप ये भरोसा नहीं कर सकते कि ये क्रॉप हो जाएगी, तो किसान क्या करता होगा, दो तीन फसलें साथ में लगा देता होगा कि कम से कम एक फसल तो हो जाएगी, मेरा जीवन यापन तो हो जाएगा, अगर बारिश ना हुई तो क्या होगा। तो ये सफ, फसल जो है दो तीन फसलें वो ना उन्होंने एक साथ लगा दी, तो मिक्स्ड क्रॉपिंग मिलता है, ठीक है। Earliest plowed field found in India, तो जोते हुए खेत जो है पहली बार आपको यहां पर मिलते हैं।
और presence of fire altars suggesting ritual sacrifice. अब क्योंकि राजस्थान में है, राजस्थान राजपूतों का स्थान, ठीक है, तो सेक्रीफाइसेस जो हैं किए जाते हैं यहाँ पर, ठीक है, तो फायर ऑल्टर्स मिलते हैं सेक्रीफाइसेस के लिए, ठीक है, तो यहाँ सेक्रीफाइस, सेक्रीफाइसेस, अ, के लिए एविडेंस मिलते हैं। क्लियर? याद हो रहा है? याद होना चाहिए क्योंकि नहीं तो सब खिचड़ी बन जाएगी फिर। बहुत सारे फैक्ट्स हैं, ठीक है, कुछ कुछ चीजें अगर आपको स्ट्राइक कर रही हैं तो पेपर में रिकॉल बढ़ जाएगा, अच्छा हो जाएगा। ओके, अगली चलते हैं, भिराना हरियाणा, <clears throat> ठीक है। So, uh, now consider the oldest Indus Valley civilization dating back to this, ठीक है, मेहरगढ़ में है, ठीक है, अ, जिसे कहते हैं ना बीरा, पंजाबी में बोलते हैं बीरा, बड़ा भाई आ गया है, ठीक है। सो ये कहां पर है? हरियाणा में है, ठीक है, ये कहां पर है? हरियाणा में। चलो आगे चलते हैं। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये बेसिकली बता रहा है कि हड़प्पा सिविलाइजेशन और इजिप्ट मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन में क्या फर्क है या क्या सिमिलैरिटीज हैं, ठीक है। तो सबसे पहले डिफरेंसेस की बात कर रहा है। तो सबसे खास बात क्या थी यहां पर? सबसे खास बात पता है क्या है? अ, ग्रिड लाइक पैटर्न आपको मिलता है, प्रॉपर जो है सड़कें 90 डिग्री पर मिलती हैं, ठीक है। घरों में आपको खिड़कियां नहीं मिलती, पर घर में एंट्रेंस पे आपको सीधा घर का व्यू नहीं मिलता, ठीक है। और डबल स्टोरी घर मिलते हैं, घर में एक बहुत बड़ा आंगन है। जैसे आप मान के चलो कि बहुत हद तक इसी तरीके का स्ट्रक्चर आज भी आपको मिलता है, ठीक है। घर में एक बड़ा आंगन है जिसमें सब जो है घर की महिलाएं, अ, मिलकर काम कर रही हैं अपना, ठीक है। अ, बाहर की तरफ एक कुआं भी लगाया गया है, पीछे की तरफ प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम है। रिसेंटली पाकिस्तान में जब फ्लड्स आए थे, लगभग डेढ़ दो साल पहले जब फ्लड्स आए थे, तो ये देखा गया था कि पाकिस्तान में, अ, फ्लड्स आए, बट ये जो साइट्स थी इनका ड्रेनेज सिस्टम इतना अच्छा था कि उनमें फ्लड्स नहीं आए, उसमें प्रॉपर पानी की निकासी हुई। तो आप मान के चलिए कि 5000 साल बाद भी, अ, वो जो साइट्स हैं उनमें पानी नहीं रुका, उनमें प्रॉपर पानी की निकासी हुई। तो ये शो करता है कि कितना बेहतरीन सिस्टम उस समय पर ये रहा होगा, ठीक है। तो ये आपको मिलता है, पिक्टोग्राफिक है, ठीक है, अ, script primarily based on seals ये आपको देखने को मिलती है। अ, इसका जो एरिया था वो बहुत बड़ा था, मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन या फिर, अ, मिस्र सिविलाइजेशन, जो इजिप्ट सिविलाइजेशन है उससे एरिया बहुत बड़ा था। बर्न्ट ब्रिक्स आपको मिलती हैं, ये एडवांस टेक्नोलॉजी को बताता है। बर्न्ट ब्रिक्स होता है कि बेसिकली ईट, जो ईट के भट-, भट्टे आप कहते हैं, ठीक है, वो आपको यहां पर देखने को मिलते हैं। रिलीजियस स्ट्रक्चर कोई ऐसा आपको टेम्पल्स या डेडिकेटेड रिलीजियस स्ट्रक्चर्स नहीं मिलते, बट हाँ जैसे हमने कहा पशुपति सील्स मिली हैं, मदर गॉडेस सील मिली है, तो ये चीज दर्शाता है कि कहीं ना कहीं, अ, नेचर वर्शिप था यहां पर।
ठीक है, लिमिटेड एविडेंस ऑफ वेपन्स और वॉरफेयर, ठीक है, डिक्लाइन होना शुरू हो गया आफ्टर 1900 बिफोर कॉमन एरा। उसके अलावा कुछ और साइट्स हैं, ठीक है, रोपड़ प्रेजेंट डे पंजाब, यहाँ पर आपको डॉग बरियल विद ह्यूमन, तो पंजाब में बड़े-बड़े खेत हैं जैसे हमने अभी डिस्कस किया, ठीक है, राखी गढ़ी में, ठीक है, डोमेस्टिकेशन ऑफ डॉग, तो यहाँ पर भी डॉग्स हैं, तो यहाँ पर, अ, डॉग बरियल का ह्यूमन के साथ, कहाँ पर, रोपड़ में, ठीक है, आईआईटी रोपड़ में, अ, मतलब रोपड़ में, not IIT Ropar. So Banawali, Ghaggar river, evidence of largest barley grain, जौ, ठीक है, जौ आपको यहाँ पर मिलता है। हाँ, फैलस वर्शिप भी, बिल्कुल, बिल-, बिल्कुल फैलस वर्शिप भी होता था, बिल्कुल ठीक कहा आपने विवेक, ठीक है, यहाँ पर आपको फैलस वर्शिप भी मिलता है, ठीक है। So radial street, clay model of plough, uh, Kot Diji pre Harappan site है, लार्जेस्ट स्टोन टूल मिलते हैं। सुरकोटड़ा में पोट बरियल, तो कोट पोट, कोट पोट, लोट पोट, ठीक है, तो पोट बरियल मिलता है, गोल, ठीक है, पोट बरियल मिलता है। आलमगीरपुर जो है लेट हड़प्पन, अ, कल्चर है, तो ये इस <coughs> सॉरी, ये इस चीज को शो करता है कि धीरे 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 हड़प्पन सिविलाइजेशन ईस्ट की तरफ मूव करी, ठीक है, वो हम, अ, वैदिक और लेटर वैदिक एज में भी देखेंगे। उसके बाद आपका सुटकागेंडोर, ठीक है, ये आपका वेस्टर्न मोस्ट साइट है जो प्रेजेंट डे बलूचिस्तान में है, ठीक है। मांडा नदर्न मोस्ट साइट है, ठीक है। रंगपुर में आपको प्रॉपर राइस कल्टीवेशन मिलता है, ठीक है। अल्लादीनो और आमरी, ठीक है, ये कुछ और साइट्स आपको यहाँ पर देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो ये अगर आप इनका सिमिलैरिटीज की बात करें तो ये मेजर रिवर्स पे हैं। जितनी भी सिविलाइजेशंस थी उस समय की, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट, किसी भी जगह पर आज भी किसी भी, अ, ह्यूमन सिविलाइजेशन या कोई भी अगर आपको सिटी डेवलप करनी है तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, पानी, ठीक है। तो पानी नदी के किनारे, नेचुरल सोर्सेज के किनारे आपको सिविलाइजेशंस मिली। अ, इकोनॉमी प्राइमरी एग्रीकल्चरल सोसाइटीज थी, ठीक है। अ, gender equality to a great extent था, ठीक है, जेंडर इक्वालिटी आपको देखने को मिलता है, अ, जैसे mother goddess worship, potential female deity shrines, ठीक है, मेसोपोटामिया में भी आपको देखने को मिलता है। मेसोपोटामिया में तो रादर आपको ये भी मिलता है इजिप्ट सिविलाइजेशन में कि महिलाएँ जो हैं रूलर भी बनती हैं, इसके भी साक्ष्य मिलते हैं, ठीक है। अर्बनाइजेशन, हाईली डेवलप्ड सिटीज थी, खासकर, अ, इंडस वैली सिविलाइजेशन में, ठीक है। रिलीजन की, राइटिंग स्टाइल की, बरियल प्रैक्टिसेस की हमने बात कर ली है। तो ये था आपका important Indus valley civilization. Indus valley civilization के डिक्लाइन को लेकर क्लैरिटी नहीं है, ठीक है, बट उसके पॉसिबल रीजंस क्या-क्या हैं कि, अ, घग्गर या सरस्वती रिवर का डिक्लाइन, लो रेनफॉल, किसी ने कहा फ्लड आया जी, ठीक है, अ, क्लाइमेटिक चेंज हुए हैं, ये कुछ पॉसिबल रीजंस हैं। तो ये हो गया आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन। क्लियर? चलें आगे, ठीक है। इस पे थोड़ा सा समय देना जरूरी था क्योंकि ये पहला टॉपिक है और इंपॉर्टेंट है, इस पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। I hope आपको आज जो ब्रॉडली जो मेजर साइट्स हैं उनकी कहानियाँ याद हो गई हैं, कहानियों से थोड़ा सा क्या-क्या फीचर्स थे उसमें वो याद हो गए हैं। आगे चलते हैं वैदिक एज में, ठीक है। वैदिक पीरियड को दो पार्ट्स में हम डिवाइड करते हैं, वैदिक और लेटर वैदिक में, ठीक है। तो ये है आपका 1500 टू 600 बीसीई, ठीक है, before common era and common era, 1500 to 1000 and 1000 to 600, ठीक है। ये मोटा-मोटा ये पीरियड रहता है। अब इंपॉर्टेंट क्या है, ठीक है, इंडस वैली सिविलाइजेशन के अगर हम इसके बाद, बारे में बात करें तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। प्राइमरीली वैदिक टेक्स्ट है, Indo Aryan people speak of Indo European languages. Arrival theories बहुत ज्यादा डिबेटेड हैं, ठीक है, बहुत सारी इसमें थ्योरीज कही जाती हैं कि अब पहला थ्योरी कही जाती है आर्यन माइग्रेशन थ्योरी के जो इंडो आर्यंस थे जो है वो कहाँ से आए हैं, साउथ साइबेरिया से आए हैं, ठीक है, साउथ साइबेरिया से फिर हिंदू कुश माउंटेन में यहाँ पर horses, fire worship, spoked wheels, cremation practices, ये कुछ इसके एविडेंसेस हैं। मतलब वहाँ पर भी आपको ये एविडेंस मिलते हैं, ये शो करता है कि साउथ साइबेरिया से आए थे, ठीक है। प्रिवेलिंग थ्योरी ये काफी स्ट्रॉन्ग मतलब माना जाता है इसको। उसके बाद आपका आता है मैक्स म्यूलर की थ्योरी। मैक्स म्यूलर क्या कहता है, सेंट्रल एशिया। देखो यूरोपियंस क्या करना चाह रहे थे, यूरोपियंस की हमेशा ये कोशिश रही ये बताने की कि इंडियंस जो है ना वो मेनली यूरोप से आए हैं, ठीक है, यूरोप से आए हैं, तो आप और हम जो है सेम एंसेस्ट्रल, सेम एंसेस्टर्स थे, ठीक है, बट हम लोग बहुत राइज कर गए। इट इज लाइक कि भाई कॉमन एंसेस्टर सेम था, हम बहुत राइज कर गए, तुम पिछड़ गए, अब हम आए हैं तुम्हें सुधारने, ठीक है। व्हाइट मैन्स बर्डन की जो थ्योरी कही जाती है कि हम जो है तुम्हें सिविलाइज करने आए हैं, तुम हमारे ही कहीं पुराने भाई हो, भाई बंधु हो, हम तुम्हें अब जो है सिविलाइज करने आए हैं। That was the idea. Okay, Shivam कह रहे हैं कि इंडस वैली सिविलाइजेशन, देखो इस पे ना बहुत क्वेश्चन नहीं बनेगा, इस पे हम डिबेट नहीं कर रहे हैं, ठीक है, कि क्या था क्या नहीं था, हमारा मोटो एग्जाम को ध्यान में रखते हुए है। सो इस पे मैं अभी कंट्रोवर्सी में नहीं पढ़ रहा हूं। जो पेड क्लासेस हैं उसमें हमने एक एक चीज को बहुत डिटेल में डिस्कस किया है, वो आप देख सकते हो if you want to know, ठीक है। यहाँ पर हम याद करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। चलो, European theory, Indo European languages, हाँ मैक्स म्यूलर की बीच में रहेगी थ्योरी। अब ये कहता है कि जी बहुत ज्यादा लैंग्वेज सिमिलर है हमारी, ठीक है, south recent Y chromosome study भी इस बात को बताती है। इसके बाद इंडो यूरोपियन लैंग्वेज फैमिली की बात की गई, जैसे कहा गया कि अगर आप देखोगे जो मातृ है, ठीक है, भ्रातृ है, ये जो शब्द हैं सिमिलरली आपको वहाँ पर मदर, ब्रदर, फादर, ठीक है, पितृ, ये जो शब्द हैं ये सिमिलरली आपको इंडिया में भी साउंड संस्कृत लैंग्वेज में भी मिलते हैं और यूरोपियन लैंग्वेजेस में भी मिलते हैं, स्पेशली लैटिन लैंग्वेजेस में आपको कॉमन जो है शब्द मिलते हैं। <clears throat> So the Aryan complex historical connotations, European theory है, इंडियन थ्योरी है, ठीक है। आर्ग्यूज के आर्यंस जो थे वो नेटिव ही थे, भारत के ही रहने वाले थे। आर्कटिक रीजन में ये कहा गया कि होमलैंड थ्योरी है वैदिक पीरियड की। तो ये, अ, तीन छह थ्योरीज हैं जो इंपॉर्टेंट थ्योरीज कही जाती हैं। तो ये आप देख सकते हैं, अ, ईरानियन एग्रीकल्चर यूरोपियन स्टेपे से, साउथ साइबेरिया से यहां पर आए हैं, ऐसा कहा गया। कुछ लोगों ने कहा कि नहीं जी यहीं के इंडिजीनियस हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। अब ये इंपॉर्टेंट है आपका फीचर्स क्या-क्या हैं इनके, ठीक है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं लोकेशंस की। सो वैदिक पीरियड, पीरियड की हम सेटलमेंट की अगर हम बात करें तो अर्ली जो आर्यंस हैं वो इंडस वैली में सेटल डाउन होते हैं। सप्त सिंधु वर्ड यूज किया जाता है, सप्त सिंधु मतलब सात नदियां। So land of seven rivers, Saraswati river holding the religious significance. Saraswati नदी जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अ, इंडस वैली सिविलाइजेशन में आप कह सकते हैं कि मेजर जो रिवर थी वो that is the Indus river, ठीक है। और to a certain extent Haryana में घग्गर नदी या सरस्वती नदी है, बट यहां पर ये सबसे इंपॉर्टेंट नदी है, काफी रेवर्ड नदी है, ठीक है, काफी पूजनीय है, ठीक है। Rigveda may not explicitly mention the large water bodies, ठीक है, वाटर बॉडीज की बात नहीं की गई है। लेटर वैदिक पीरियड की अगर हम बात करें तो लेटर वैदिक पीरियड में जो है आपको जो ट्राइब्स हैं वो बड़ी होती हुई मिलती हैं, जनपद मिलते हैं। जन माने लोग, पद माने टेरिटरी, ठीक है, लोग फुट। सो लोगों ने अपनी जब ट्राइब्स बड़ी हो गई, टेरिटरीज होने लगी। देखो अर्ली वैदिक पीरियड में, ऋग वैदिक पीरियड में और लेटर वैदिक पीरियड में एक फंडामेंटल डिफरेंस क्या आता है। पहला, पहले में होता है लड़ाइयां जो होती हैं वो गाय को लेकर, जो कैटल है वो बहुत इंपॉर्टेंट एसेट है लोगों का, क्योंकि उसी पर एग्रीकल्चर है, उसी पर आपकी इकोनॉमी निर्भर है, तो उसको लेकर जो है लड़ाई यहां पर देखने को मिलती है। लेटर फेज में जाकर, लेटर वैदिक पीरियड में जाकर जो है टेरिटरी इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि जो कुल है, जो कह लीजिए ट्राइब है, क्लैन है, वो काफी बड़ा हो जाता है। फिर उस टेरिटरी को लेकर आपस में लड़ाई होती है, फिर उन जनपदों में फिर महाजनपद बनते हैं, फिर उन महाजनपद में मगध जो है वो सबसे ऊपर उठता है, वो एक बड़ा साम्राज्य बनाने में कामयाब होता है। उसकी जर्नी भी हम देखेंगे। तो यहां पर अगर हम बात करें रेफरेंस टू सी, सी के बारे में कोई खास रेफरेंस नहीं मिलता है, बट यहां पर आपको धीरे-धीरे उनको एक्सपेंशन बढ़ता है, उनको इसके बारे में पता लगता है। फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की अगर हम बात करें तो यहां पर एक किनशिप, रिश्तेदारी के हाँ ये हमारे ही कुल से रिलेटेड है, उस चीज की जानकारी है, बट हेरिडिटरी नहीं है, ठीक है, हेरिडिटरी नहीं है कि हाँ राजा का बेटा राजा ही बनेगा, ठीक है। अ, राजन कहा गया, जो राजन protector of cows, limited military focus, battle जो है किस पर फोकस्ड है, काउ पर फोकस है, क्योंकि वो पशु धन, धन है, ठीक है, वो एक एसेट है। अ, <coughs> उसमें अगर आप देखेंगे पुरोहित वर्ड आपको मिलता है, सेनानी मिलता है, ग्रामीणी मिलता है। ग्रामीणी विलेज लीडर, पुरोहित, जो है स्पिरिचुअल लीडर, प्रीस्ट हो गया, सेनानी हो गया, आर्मी लीडर। उसके बाद अगर हम लेटर वैदिक पीरियड में देखते हैं तो किनशिप जो है हेरिडिटरी होती है। Very very good evening. So hereditary है, पावर बढ़ती जा रही है, ठीक है, पावर बढ़ती जा रही है। सेक्रीफाइसेस की अगर हम बात करें तो तीन तरीके के आपको यज्ञ मिलते हैं। पहला यज्ञ मिलता है राजसुआ कॉन्सिक्रेशन, ठीक है, जैसे कि मतलब गद्दी पर जब राजा बैठता है, जो राजकुमार है जब राजा बन गया तो उसका जो राज्याभिषेक आप कह सकते हैं। दूसरा है वाजपेय। वाजपेय मतलब जीतना, ठीक है, जीतना किसको, बाकी ट्राइब्स को जीतना, ठीक है। सो चैरियट रेस किया जाता है इसमें, मतलब रेस लगाई जाती है, रथ की रेस होती है, जो जीतता है वो जो है जी मतलब उस उसका कॉन्सिक्रेशन होगा। अश्वमेध क्या होता है? अश्वमेध में घोड़े को दौड़ाया जाता है टेरिटरीज में। अगर किसी ने आपके घोड़े को रोक लिया दैट मींस वो आपसे लड़ने के लिए तैयार है, ठीक है, फिर लड़ाई होगी, जो जीतेगा उसकी वो टेरिटरी मानी जाएगी। अगर कोई घोड़ा नहीं रोकता है दैट मींस क्या है कि उसने आपकी सुजरेनिटी को, आपकी सुपीरियरिटी को मान लिया है, ठीक है, तो वो आपके अधीन माना जाएगा, वो टेरिटरी आपकी मानी जाएगी। हाँ जी, मिल जाएगा, मिल जाएगा, उसका आपका पीडीएफ मिल जाएगा। पीडीएफ की टेंशन मत लो, समझने पे फोकस कर लो, कहानी को फोकस कर लो। मैं बहुत ज्यादा इसको कंसाइज किया है पूरे सेशन को, ताकि एटलीस्ट हम Ancient History को इतना जरूर पढ़ लें जितना मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। चलो एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो यहां पर फादर साइड की लीनिएज की बात की गई है, सोशल ग्रुप, कुल बाय कुलप, देन विश, जन लार्जेस्ट यूनिट है। और यहां पर अगर हम बात करें तो आपको ट्राइब्स देखने को मिलती हैं, ट्रांसफॉर्म्ड इनटू टेरिटोरियल यूनिट, जो जैसे मैंने आपको बताया कि जनपद, जनपद से महाजनपद आपको देखने को मिलता है। यहां पर मेन चीज क्या है, कुल है, ठीक है। कुल मतलब आपका, जो आपका ट्राइब है, ठीक है, फैमिली है, ठीक है, क्लैन है, ठीक है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। ओके, नेक्स्ट आपका चलते हैं ट्राइबल असेंबलीज। यहां पर एक कंसल्टेटिव प्रोसेस है, अर्ली वैदिक पीरियड में सभा है, सभा मतलब जिसमें ज्यादा लोग हैं, exclusively council of, uh, elites, sorry जिसमें एलिट्स हैं, समिति जिसमें ज्यादा लोग हैं, सभा और समिति जैसे विधानसभा, राज्यसभा, लोकसभा, लिमिटेड लोग हैं, ठीक है, समिति में ज्यादा लोग हो गए, ठीक है। Vidit tribal assembly with diverse role, religious और मिलिट्री रोल्स। उसके बाद आपका गन असेंबली और ट्रूप। तो इस तरीके का कंसल्टेटिव प्रोसेस देखने को मिलता है, पर यहां पर आपको कंसल्टेटिव प्रोसेस नहीं मिलता है। यहां पर राजा अब सुप्रीम हो चुका है, राजा के पास पावर आ चुकी है, ठीक है। नेक्स्ट आपका आता है डिवीजन, ठीक है, यहां पर क्लैन बेस्ड है, प्रोफेशंस प्री डिटर्मिन्ड नहीं है, आप प्रोफेशन दूसरा भी चूज कर सकते हैं, कोई फिक्स नहीं है, बाय बर्थ नहीं है। बट यहाँ पर आते आते प्रोफेशन जो है बाय बर्थ हो गया है, फोर फोल्ड क्लासिफिकेशन हो गई है, वर्ण सिस्टम जो है लेटर वैदिक पीरियड में जाकर जो है बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट होने लगता है, ठीक है। उसके बाद अगर हम वर्ण सिस्टम की बात करें तो यहाँ पर दस्यूज की बात की गई है, नॉन वैदिक, जैसे मैंने आपको कहा कि एक तरफ आर्यंस हैं, एक तरफ दस्यूज हैं, दास शब्द जो बाद में चलकर आया। लड़ाई किस चीज के लिए थी? गाय को लेकर, कैटल को लेकर, ठीक है, क्योंकि यह कहा गया कि ये कैटल चुरा लेते हैं, ठीक है, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट एसेट है। सो सोशल स्ट्रेटिफिकेशन में आपको ऐसा नहीं है कि प्रॉपर इगैलिटेरियन सोसाइटी थी, स्लेवरी आपको यहाँ पर देखने को मिलती है, but to a great extent early Vedic period जो है वो काफी हद तक समाज एक जैसा मतलब है। आप चूज कर सकते हैं दूसरे प्रोफेशन को भी। मान लीजिए आप किसी एक पर्टिकुलर फैमिली में, में पैदा हुए हैं, दूसरे प्रोफेशन को फॉलो करना चाहते हैं, वो कर सकते हैं। यहाँ पर ऐसा नहीं है। अब धीरे-धीरे क्या हो गया है, आपका जो ऑक्यूपेशन है वो बाय बर्थ ही डिसाइड होगा कि इस पर्टिकुलर परिवार में है तो ये जो है प्रोफेशन होगा, ये सारी चीजें जो है यहाँ पर आने लगती हैं। नेक्स्ट हम चलते हैं सोशल मोबिलिटी। जैसे मैंने आपको कहा कि एक सोशल मोबिलिटी थी, चेंज कर सकते थे, यहाँ पर नहीं है। महिलाओं का रोल भी जो है यहाँ पर आप देखेंगे अर्ली वैदिक पीरियड में इंपॉर्टेंट पोजीशंस होल्ड करती हैं, एजुकेशन भी प्राप्त करती हैं, सभा समिति का पार्ट होती हैं, पर यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर महिलाएँ घरों तक सीमित हो गई हैं। लेटर वैदिक पीरियड में प्रेवलेंस ऑफ चाइल्ड मैरिज, सती, ठीक है, पर्दा, ये आपको देखने को मिलता है। बट स्टिल इसके बाद <clears throat> इसके बाद भी कुछ महिलाएँ ऐसी हैं जिनको एक स्कॉलर्स के रूप में जाना जाता है जो लेटर वैदिक पीरियड से आती हैं, जैसे कि गार्गी, मैत्रेयी, कात्यायनी, ये महिलाएँ जो हैं एक स्कॉलर्स के रूप में उभर कर आती हैं। नेक्स्ट आता है मैरिज। मैरिज में आपको मोनोगैमी, दो पॉलीगैमी एंड पॉलीएंड्री आपको देखने को मिलती है। मोनोगैमी मतलब एक ही शादी, बट मल्टीपल हस्बैंड या मल्टीपल वाइफ्स देखने को मिलता है। लेविरेट मैरिज जिसमें कि यंगर ब्रदर से शादी करना इन केस के अगर हस्बैंड की डेथ हो जाती है तो ये चीज देखने को मिलती है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो चाइल्ड मैरिज कॉमन हो गई थोड़ा सा, गोत्र सिस्टम यहाँ पर डेवलप होता है। अच्छा, एक और चीज, विद इन जो है आपको शादी लाइक सेम गोत्र में शादी नहीं होगी, ठीक है, तो ये गोत्र डेवलप होना शुरू हो गया, ठीक है, ये सारी चीजें आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है। हाँ, लोपमुद्रा भी, ठीक है। सो लेटर वैदिक पीरियड में अगर हम देखें तो यहाँ पर चार स्टेजेस लाइफ की कही गई हैं। पहला है ब्रह्मचार्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ, संन्यास, ठीक है। तो पहले आप सीखेंगे चीजों को, ठीक है, training in scriptures, practical skills, फिर आप पैसा कमाएँगे, फैमिली ड्यूटीज पूरी करेंगे, फिर आप वानप्रस्थ स्पिरिचुअल लाइफ को करेंगे, फिर सब कुछ त्याग देंगे, ठीक है। उसके अलावा आपका चार वर्ण है, ठीक है, ये चार वर्ण आपको पता है, तो ये हो गया आपका <clears throat> ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र।
इकोनॉमी की अगर हम बात करें तो इकोनॉमी एग्रीकल्चरल इकोनॉमी है, अर्बन लाइफ नहीं है। ये एक अपने आप में काफी, अ, अभी तक हिस्टोरियंस इसको बहुत ज्यादा क्लैरिटी से नहीं बता पाए हैं कि Indus valley civilization is considered to be more urban society than a, Vedic society. Vedic जो कि बाद में आया है, अ, वो रूरल सोसाइटी थी और इंडस वैली सिविलाइजेशन को मोर ऑफ अर्बन सोसाइटी कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर फोकस क्या है, जैसे मैंने आपको कहा कैटल, कैटल डिनोट करता है वेल्थ को, और जो वेल्दी इंडिविजुअल्स हैं उनको गोमत कहा गया। ठीक है, उनके पास ज्यादा गाय है, मतलब ज्यादा वेल्थ है। ठीक है, यहाँ पर धीरे धीरे अब क्या होगा, एग्रीकल्चर से फोकस शिफ्ट होने लगा और, और भी सोर्स ऑफ लाइवलीहुड्स तैयार होने शुरू हो गए। ठीक है, अगर हम ट्रेड एंड कॉमर्स की बात करें तो बहुत ज्यादा ट्रेड एंड कॉमर्स नहीं मिलता यहाँ पर, और इंडिविजुअल लैंड ओनरशिप नहीं है यहाँ पर। Individual land ownership later Vedic period में आपको धीरे धीरे डेवलप होनी शुरू होती है, बहुत ज्यादा नहीं है but to a certain extent. इसके अलावा ट्रेड गिल्ड्स डेवलप होने शुरू हो गए, श्रेणीज डेवलप होनी शुरू हो गई। ठीक है, वैश्य वर्ग में जो कम्युनिटीज हैं, जैसे मान लीजिए ये, अ, सोने का व्यापार करते हैं, ये, अ, जो है कह लीजिए कपड़ों का व्यापार करते हैं, इस तरीके से जो है गिल्ड्स डेवलप होने शुरू हो गए। ठीक है, नेक्स्ट आता है रेवेन्यू सिस्टम। रेवेन्यू सिस्टम कुछ नहीं है यहाँ पर, इनफॉर्मल सिस्टम है, वॉलेंट्री है, बलि खुद से लोग देते हैं। यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर इनवॉलेंट्री हो चुका है, यहाँ पर लोगों को देना पड़ रहा है, फिक्स कर दिया गया है। ठीक है, और गिफ्ट इकोनॉमी है, ज्यादातर लोग गिफ्ट्स देते हैं, और यहाँ पर जो है जो वैश्य वर्ग है, जो कि जिनके पास पैसा आना शुरू हो गया है <clears throat> ट्रेड के माध्यम से, वो जो है उनको उन पे टैक्सेस लगाए गए हैं। ठीक है, फिर आपका क्राफ्ट्स की बात करें तो यहाँ पर चैरियट मेकिंग, घोड़ा, ठीक है, कारपेंट्री, ठीक है, लकड़ी का काम, टेनिंग, ये बेसिक काम है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, आयरन आ गया है। ठीक है, आयरन देखो सबसे इंपॉर्टेंट लेटर वैदिक और लेटर वैदिक को एक चीज जो सबसे ज्यादा डिस्टिंग्विश करती है वो आयरन है। ठीक है, देखो आयरन से दो चीजें मेन हुई, ठीक है, दो चीजें। सोसाइटी बहुत सिंपल है, बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स सोसाइटी नहीं है, कोई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रोबोटिक्स नहीं है। ठीक है, सिंपल सोसाइटी है। सबसे पहले क्या चीज चाहिए, एग्रीकल्चर, पेट भरना है, तो लोहे से क्या होगा, लोहे से आप बहुत अच्छा औजार बना पाओगे, तो जो भी एग्रीकल्चरल इक्विपमेंट होगा, हल होगा, वो न-, ज्यादा नीचे जो है क्या कर पाएगा, खेत को जोत पाएगा, तो जो आपका बीज है वो ज्यादा डेप्थ पे होगा। ठीक है, ज्यादा अच्छा प्रोडक्शन होगा, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी। दूसरी चीज आपको आर्मी को ध्यान रखना है, ठीक है, वॉर, बिल्कुल ठीक है। दूसरी चीज क्या है, वॉर। वॉर की मतलब अगर आपके पास लोहा है तो क्या होगा, इससे आपको <clears throat> अच्छे हथियार बनाने में मदद मिलेगी। अच्छे हथियार होंगे तो आप दूसरे की सेना को पराजित कर पाएँगे, ठीक है। तो पेट भरा हुआ है, दूसरे की सेना को हरा दिया, यही तो चीज चाहिए, ठीक है। तो सिंपल है, एग्रीकल्चर और आपकी आर्मी दोनों के लिए बहुत मददगार है। तो इसीलिए आपको वैदिक में और लेटर वैदिक में यही डिफरेंस मिलता है आयरन, क्योंकि इसी की वजह से क्या हुआ, सरप्लस आना शुरू हुआ, सरप्लस की वजह से स्टैंडिंग आर्मी आनी शुरू हो गई, स्टैंडिंग आर्मी से फिर वॉर ज्यादा शुरू हो गई, टेरिटरी को लेकर वॉर शुरू हो गई, उसी से आपका जनपद और उसी के बाद आपका महाजनपद शुरू हो गया, ठीक है। तो ये कहानी मतलब iron is has played a very important role, ठीक है जी। जैसे कि अगर आप पहले की जो पेस्टोरल कम्युनिटीज हैं, जो घुमंतु थे, एक जगह से दूसरी जगह जाते थे, उनके और सेटल्ड एग्रीकल्चर, ये जो सिविलाइजेशन है, इनमें क्या डिफरेंस है? इनमें डिफरेंस है एग्रीकल्चर का। जैसे ही आपको ये समझ आया कि ये जो मैं बीज खा रहा हूँ, इनमें से अगर एक बीज बो देता हूँ, उसको पानी देता हूँ, तो ये बाद में एक और फसल तैयार हो जाती है। इससे क्या हुआ, लोग सेटल डाउन होना शुरू हो गए। सेटल डाउन जब होना शुरू होंगे तो ज्यादा बच्चे होने शुरू होंगे, ज्यादा बच्चे हैं तो कुल ट्राइब बनना शुरू हो गया। अगर आप घुमंतु हैं तो ज्यादा बच्चे नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए पॉपुलेशन ज्यादा नहीं थी और बहुत लिमिटेड पॉपुलेशन थी, फोर्सेस ऑफ नेचर के साथ लड़ रहे थे, ठीक है। तो ये आपका एक बेसिक डिफरेंस है। चलो, तो यहाँ पर अब आयरन आ गया है, जिसको श्याम अयास या कृष्ण अयास कहा गया। बहुत इंपॉर्टेंट, सीधा सीधा क्वेश्चन है ये, ठीक है। किस धातु को, किस आ, कह लीजिए मेटल को ये नाम दिया गया है, सो दैट इज आयरन, ठीक है, ये आयरन को दिया गया है। <clears throat> उसके बाद आपका अगर आप देखेंगे इसके अलावा टिन, लेड, सिल्वर, ये सारी चीजें आपको मिलती हैं। पेंटेड ग्रेवेयर, ठीक है, यहाँ पर आपको पेंटेड ग्रेवेयर पॉटरी, बर्तन, मिट्टी के बर्तन जो हैं थोड़े और अच्छे मिलने लग गए, ठीक है, ग्लॉसी फिनिश्ड ग्रेवियर होता है, थोड़ा सिल्वरी कलर आपको देखने को मिलना शुरू हो गया। पहले क्या था, रेड कलर की पॉटरी जिसमें ब्लैक था, ठीक है, ब्लैक कलर की कारीगरी थी, ठीक है, वो बेसिक है बिल्कुल, ठीक है। अब क्या मिलना शुरू हो गया आपको, पेंटेड ग्रेवियर पॉटरी मिलनी शुरू हो गई, ये एडवांसमेंट है, ठीक है। सो ऑशरे कलर पॉटरी, ऑशरे होता है गेरुआ कलर, ठीक है, गेरू कलर की पॉटरी है, बर्तन है। उसके बाद थोड़े एडवांस्ड कलर के आपको बर्तन मिलने शुरू हो गए, ठीक है जी। ये छोटे छोटे पॉइंट्स पेपर में पूछता है, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, समझने हैं इसको, ठीक है, तभी वो क्वेश्चन की न्यूएंसेस को आप समझ पाओगे। <clears throat> सीध, सीधा क्वेश्चन भी पूछता है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन भी पूछता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट आपका आता है एग्रीकल्चर। इसमें जौ, ठीक है, आपको मिलता है, गेहूँ मिलता है, ठीक है, वुडन प्लो, ठीक है, आपको बकायदा जो लकड़ी के जो एग्रीकल्चरल इक्विपमेंट्स हैं, हल है लकड़ी का मिलता है। यहाँ पर आते आते लोहे का हो चुका है, ठीक है। यहाँ पर आपको एक अर्बन सेंटर्स मिलने शुरू हो गए, मिक्स्ड फार्मिंग मिलनी शुरू हो गई, ठीक है, dietary rice, wheat become primary food sources, ये चीजें आपको यहाँ पर मिलती हैं, ठीक है।
चलिए ये आप देख सकते हैं ऑशरे कलर्ड पॉटरी, तो ये हो गया आपका ऋग्वैदिक पीरियड में। पेंटेड ग्रे पॉटरी, इसमें थोड़ा सा फर्दर जो है फिनिशिंग ज्यादा है। नेक्स्ट आता है importance, important terms used in Vedic period, Mahajanapada and rise of Magadha. ठीक है, तो अब महाजनपद, अ, में क्या क्या है ये हम देख लेते हैं। सो महाजनपद में सबसे देखो इंपॉर्टेंट जो टर्म्स है ना, अगर आप वैदिक पीरियड के इंपॉर्टेंट टर्म्स को देखोगे तो इसमें सारी टर्म्स जो हैं वो गौ से रिलेटेड है। ठीक है, इवन जो आपका गोत्र शब्द है, ठीक है, गोत्र, गोत्र शब्द भी गाय से ही आता है, गो। ठीक है, कि गोत्र मतलब जहाँ पर सबकी एक साथ गाय बांधी जाती थी। ठीक है, एक ऐसी ट्राइब, एक ऐसी फैमिली जहाँ पर सबकी गाय जो है एक साथ बांधी जाती थी, तो वहीं से आया है कि कॉमन फैमिली है, कंबाइंड फैमिली है, इनलार्ज्ड फैमिली है। इसीलिए आज भी कहा जाता है कि सेम गोत्र में शादी नहीं होगी। ठीक है, ज्यादातर लोग, ठीक है, अब ये कहोगे कि जी हम उस पार्ट ऑफ कंट्री से आते हैं, हमारे यहाँ पर ऐसा नहीं है, बट ब्रॉडली ये मैं बता रहा हूँ आपको। ठीक है, ये चीज आपको देखने को मिलता है। गौ मीन्स काउ, बिल्कुल ठीक। चलिए अब चलते हैं महाजनपद। अब जैसे जैसे, अ, आयरन आया, आयरन आने से क्या हुआ, जंगल काटने शुरू करे आपने, क्योंकि औजार अच्छा मिलना शुरू हो गया, जंगल काटने शुरू हो गए, तो आप जो है, जो प्रेजेंट डे पंजाब हरियाणा था या इंडस रीजन था, ठीक है, उससे आप कहाँ पर जाना शुरू हो गए, यूपी एंड बिहार। ठीक है, ईस्टर्न इंडिया की तरफ मूव होना शुरू हो गए। यहाँ पर लोग फिर क्या हुआ, एक ट्राइब जो है, एक एक्सटेंडेड ट्राइब यहाँ पर सेटल डाउन होनी शुरू हो गई, उसकी अपनी एक टेरिटरी है। इस तरह का तरीके से आपको जनपद और उसके बाद महाजनपद आपको देखने को मिलते हैं। अब इसकी <clears throat> अ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, इसमें यहाँ पर आपको एक अर्बनाइजेशन का फिनोमिना देखने को मिलता है। अर्बनाइजेशन का मतलब क्या हुआ, कुछ लोगों के पास सरप्लस है, वो शहरों में मूव कर गए, वो मैन्युफैक्चरिंग में सर्विसेज सेक्टर में आ गए, ठीक है, सेकेंडरी सेक्टर में और टर्शरी सेक्टर में आ गए। ठीक है, पावर शिफ्ट, अब जो है पावर शिफ्ट हो चुका है। महाजन पद में आते आते क्या हुआ, 16 महाजन पद। अच्छा, ये क्वेश्चन आपका सीधा सीधा पूछता है, 16 महाजन पद कहाँ पर मेंशन है, आपको कैसे पता 16 महाजन पद? तो ये आपका अंगुत्तर निकाय, एक बुद्धिस्ट टेक्स्ट है, उसमें लिखा गया है। सीधा सीधा क्वेश्चन पूछेगा कि 16 महाजन पद कहाँ पर है, अंगुत्तर निकाय में ये लिखा गया है। ठीक है, ओके। अब यहाँ पर जो पावर सेंटर था, जो अभी नॉर्थ वेस्ट इंडिया में था, मतलब जो प्रेजेंट डे पंजाब कह लीजिए, वहाँ से बिहार की तरफ जो है ये आपका शिफ्ट हो गया है। ठीक है, ओके, अर्ली वैदिक और लेटर वैदिक पीरियड में भी कुछ पॉइंट्स हैं, ठीक है, ये एक स्लाइड, अ, बाद में मतलब मिस हो गई थी, इसको कवर कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको कोई ऐसा टेम्पल्स, अ, जो है मूर्ति पूजा नहीं मिलती, यहाँ पर आपको धीरे-धीरे टेम्पल्स, मूर्ति पूजा सारी चीजें मिलनी शुरू हो जाती हैं। ब्राह्मण सुप्रीमेसी आपको देखने को मिलती है, ठीक है। अर्ली वैदिक गॉड में अगर हम देखें तो ज्यादातर जो भगवान हैं वो फोर्सेस ऑफ नेचर हैं, जैसे इंद्र, ठीक है, <clears throat> रेन से रिलेटेड, अग्नि, ठीक है, फायर, सेक्रीफाइस, अ, वरुण, पानी, ठीक है, god of water, Som, uh, divine drink link to plants and intoxication, related to plants mainly, ठीक है। उसके अलावा यम, ठीक है, यम है हम, सो डेथ, सो पुषान, हर्ड्समैन, ठीक है। उसके बाद आपका विशु, बेनोवलेंट गॉड, मारुत, मारुति शब्द आया, स्टॉर्म, बहुत फास्ट, ठीक है, storm, Ashwin, twin god of war and fertility. अब धीरे धीरे अब इसमें जाते क्या हुआ कि क्योंकि फोर्सेस ऑफ नेचर को आप कॉन्कर कर चुके हो, या I would say कि उससे आपको अब डर नहीं है, तो अब जो है, जो यहाँ पर नॉट सो इंपॉर्टेंट गॉड थे वो यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो गए, जैसे कि भगवान विष्णु, ठीक है। और जैसे पुषान है, पुषान जो है, जो हर्ड्समैन, ये सो कॉल्ड लोअर कास्ट के भगवान जो है यहाँ पर गिने जाने लगे। पुषान जो है उनके साथ उनको लिंक किया गया। और नए जो गॉड हैं जैसे कि प्रजापति, विष्णु, रुद्र, ये जो है काफी ज्यादा यहाँ पर इंपॉर्टेंस आती है, ठीक है। हाँ जी, match the following type of question आता है। फीमेल गॉड्स की बात करें <coughs> तो फीमेल गॉड्स में जैसे कि सावित्री सोलर डीटी, ठीक है, अदिति एटर्निटी, अदिति जिसमें डेट नहीं है, अटर्निटी तक है, कोई अदिति तो नहीं है, पृथ्वी अर्थ गॉडेस, नृत्य डेथ, उषा भोर का समय, जो सुबह है वो भोर का समय होता है, ठीक है। उसके बाद आपका गंधर्व, divine musician, apsaras, celestial nymphs, mistresses of gods, ठीक है, Vishwadev, ग्रुप ऑफ इंटरमीडिएट डीटीज, ठीक है, Aryaman, guardian of social order, ठीक है। ये हो गए आपके डेमी गॉड। बहुत सारे भगवान हैं, बहुत सारे देवी देवता हैं, ठीक है, तो उनको इसमें लिया गया। ये कुछ टर्म्स हैं, जैसे मैंने आपको बताया अभी, कुछ टर्म्स हैं जैसे कि गौधुली, ठीक है, यहाँ पर आप देखो ये आज भी यूज होती हैं ये वाली टर्म्स। गौधुली टाइम को कहा जाता है, गव्यूति डिस्टेंस को कहा जाता है। तो इस, इन सब में गाय शब्द, गौ शब्द है, ठीक है। That was the importance of the cattle in the early Vedic period, ठीक है। गोत्र, किनशिप, गन, लीनिएज, ठीक है। उसके बाद ग्राम, विलेज, गौरी, बफेलो, गौजित, गौजित मतलब गौ को जीतना, ठीक है, विनर ऑफ काउ, ठीक है, हीरो, ठीक है, ये शब्द जो है यहाँ पर यूज किया गया है। संसार, तो अच्छा, ये आपका क्वेश्चन इसमें एक ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछा गया है, सत्यमेव जयते, ठीक है, सत्यमेव जयते जो है कहां से लिया गया है? मंडुक, मंडुकाय उपनिषद, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, प्लीज इसको मार्क कर लेना। ये बेसिकली क्या बताता है, अच्छा इसमें भी समझ लो, बहुत सारे टेक्स्ट लिखे गए, चार वेद लिखे गए, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, ठीक है। उसके बाद आपका उपनिषद, अरण्यक बहुत सारे लिखे गए, वेदांत, वेदों का अंत जिसे कहा जाता है। देखो इनिशियली अगर आप देखोगे जो वेद हैं उनमें चैंट्स, मंत्रास, ठीक है, म्यूजिक, बहुत सारी चीजों के बारे में लिखा गया है। बाद में चलकर जो उपनिषद है उनमें हम फिलॉसफी की बात करते हैं, डायलॉग की बात करते हैं, ठीक है। ये भी कहा जाता है कि बहुत ज्यादा फोकस, देखो धीरे धीरे सोसाइटी में क्या होगा, डिग्रेडेशन होनी शुरू हो जाएगी। डिग्रेडेशन का मतलब क्या है कि बहुत ज्यादा फिक्स होना शुरू हो जाएगा। फिर काउंटर किया जाएगा कि जो भी रिचुअल्स बनाए गए थे वो रिचुअल्स का पर्पस क्या था, तो वो चीज जो है अरण्यक शब्द जो है फॉरेस्ट से आया है। तो फॉरेस्ट में मतलब मान लो जो ऋषि हैं वो क्या बता रहे हैं आपको, ठीक है, उसके बाद उपनिषद है वो क्या बता रहे हैं, तो वो फिलॉसफीज के बारे में बता रहे हैं, वो बहुत ज्यादा रिचुअल्स पे फोकस नहीं करते हैं। इसीलिए आप देखेंगे लेटर में जाकर छह स्कूल ऑफ फिलॉसफी आते हैं। मैं बहुत ज्यादा डेप्थ में नहीं जाना चाहता क्योंकि फिर वो बोर हो जाएगा और उतना हमारा सेशन में हम डिस्कस नहीं कर सकते और उतना पेपर में नहीं पूछता है, ठीक है, जिसमें हम बोलते हैं कि सांख्य स्कूल है, योग है, ठीक है, जिसकी हम बात करते हैं। तो ये जो स्कूल्स ऑफ थॉट हैं, ये इनमें से भी अगर आप देखेंगे उपनिषद की बात की गई है, ठीक है। सारे आपको स्कूल ऑफ थॉट्स मिलते हैं। एक स्कूल ऑफ थॉट कहता है कि नहीं जी वेद जो है इनफॉलिबल हैं, सिर्फ वेद को मानना है आपको। एक बाद में चलकर जो है उपनिषद फिलॉसफी की बात करता है, रीजनिंग की बात करता है, ठीक है। चलो यहां पर इसको विराम देते हैं, ये ब्रीफली मैंने आपको बता दिया। फोर फोल्ड वर्ण सिस्टम कहां पर मेंशन किया गया है? ऋग्वेद में दसवें मंडल में मेंशन किया गया है। ये भी क्वेश्चन आपका पूछा गया है, ठीक है। त्रिमूर्ति गॉड, ब्रह्मा विष्णु महेश, ठीक है, Brahma Vishnu Mahesh, creator of god, preserver, destroyer, ठीक है। मैत्रायणी उपनिषद, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलो ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स ऋग्वेद दसवें मंडल में मेंशन किया गया है। तो फोर फोल्ड वर्जन और ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स ये आपको सीधा सीधा याद रखना है, ठीक है। सभा और समिति, text refer to them as twin daughters of Prajapati, ठीक है, ये सिग्निफिकेंस बताता है सभा और समिति की, के लोग बातचीत करके, इसीलिए कई बार रिसेंटली आप देखेंगे बात कही गई कि हम सबसे पुरानी डेमोक्रेसी हैं। तो ये democracy not in the present sense of democracy but वाद विवाद करना। डेमोक्रेसी का सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? डायलॉग, बातचीत हो, ठीक है, उससे बातचीत करके चीजों का, समस्या का जो भी समाधान हो। तो ये बात जो है यहां पर आपको अथर्ववेद में देखने को मिलती है। <clears throat> वसुदेव कुटुंबकम, <clears throat> एक बार इसको चेक कर लेते हैं, ठीक है, ओके। नेक्स्ट है बुद्धिज्म। अच्छा, अब देखो क्या होता है कि जब अर्ली वैदिक और लेटर वैदिक पीरियड में, लेटर वैदिक पीरियड में जाते जाते क्या होता है कि डिग्रेडेशन आनी शुरू हो जाती है सोसाइटी में। जैसे हमने देखा कि महिलाओं, महिलाएँ जो हैं घर में सीमित रह गईं, कास्ट सिस्टम रिजिड हो गया, ठीक है। तो अब क्या होगा कि रिएक्शन आना शुरू होगा कि ये क्यों हो रहा है, मतलब मोटिव क्या था वेद, वेदों का और कहाँ पहुँच गए हम, क्योंकि 900 साल का पीरियड है, ये छोटा पीरियड नहीं है, 900 हजार साल का पीरियड काफी होता है। अब आते आते इसका रिएक्शन आना शुरू होता है। रिएक्शन मतलब एक ऑल्टरनेटिव फिलोसफीज आनी शुरू होती है। अच्छा, बुद्धिज्म और जैनिज्म, सिर्फ बुद्धिज्म जैनिज्म डेवलप नहीं हुआ था, 64 सेक्ट डेवलप हुए थे एज पर एनसीईआरटी। अगर आप एनसीईआरटी को पढ़ते हैं, टेंथ क्लास के एनसीईआरटी, 64 सेक्ट्स यहाँ पर मेंशन किए गए हैं, पर दो सेक्ट बुद्धिज्म और जैनिज्म जो है सबसे ज्यादा डेवलप होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इन दोनों की हम बात करेंगे, बुद्धिज्म और जैनिज्म की। और इसमें जो है ये वो पार्ट है जब लेटर वैदिक है, और ये वो समय है जब महाजन पद, अ, जो है डेवलप हो चुके हैं और मगध जो है राइज कर रहा है, राइज कर चुका है रादर, ठीक है। नंदा डायनेस्टी खत्म हो चुकी है, मौर्याज आ चुके हैं, और यहाँ पर कह सकते हैं कि ये वो पर्टिकुलर टाइम है जब गौतम बुद्धा आते हैं और महावीर आते हैं, ठीक है। बिल्कुल कंटेम्प्रेरीज जो है, जो है ये माने जाते हैं, ठीक है। ओके, महाउपनिषद, ठीक है, thank you, thank you, thank you. So Buddhism में six century BC, so before common era में फ्लरिशिंग ऑफ आइडियाज। तो सब, जैसे मैंने आपको कहा 64 सेक्ट हैं, it was not just Buddhism और, uh, जैनिज्म। पहला पॉइंट, ये भी क्वेश्चन पूछेगा कि सिर्फ बुद्धिज्म जैनिज्म था, जी नहीं, बहुत सारे सेक्ट थे, बट जो पॉपुलर हुए, जो आज भी हैं, ठीक है, आज भी सर्वाइव कर रहे हैं ढाई हजार साल बाद। ओके, सो सबसे पहले बुद्ध, बुद्धिज्म में गौतम बुद्धा से शुरू करते हैं, ठीक है, फा-, फाउंडर सिद्धार्थ, बाद में चलकर बुद्धा बने। अ, सिद्धार्थ टू किंग शुद्धोधन, ठीक है, ऑफ शाक्य रिपब्लिक। अच्छा, दोनों ही, अ, गौतम बुद्धा और महावीर, दोनों ही जो हैं 16 महाजन पद में 3 महाजन पद ऐसे थे जो रिपब्लिक थे। रिपब्लिक का मतलब जहाँ पर सभा और समिति आज भी थे, ठीक है, जहाँ पर वाद विवाद की बात थी। बाकी 13 में क्या है, मोनार्की आ चुका है, रूलर है, ठीक है। तो यह भी कहा जाता है कि जहाँ पर बातचीत करने का आपको हक था, थोड़ी फ्रीडम थी, वहीं पर जो है ये ऑल्टरनेटिव सेट्स डेवलप हो पाए, इनको उतनी स्पेस मिल पाई कि अपनी बात को रख सकें, ठीक है जी। तो यहाँ पर वो सो, अ, Married Yashodhara and had a son Rahul, sheltered life. ये कहा जाता है कि उनतीस साल तक उनको बहुत जो है महल में रखा गया, बहुत अच्छी लाइफ थी, बहुत सब कुछ बहुत अच्छा था, ठीक है। फिर वो एक दिन जो है ही हैपन्स टू बी, उनके मन में व्यथा थी कि इस महल के बाहर क्या है। फिर वो एक दिन बाहर निकलते हैं तो देखते हैं, ठीक है, बुजुर्ग को देखते हैं, एक सिख व्यक्ति को देखते हैं, बहुत जो है कह लीजिए दुर्बल व्यक्ति को देखते हैं, ठीक है, एक मृत व्यक्ति को देखते हैं। तो फिर उनको जो ट्रुथ ऑफ लाइफ को लेकर जानने की कोशिश होती है या जिज्ञासा पैदा होती है। So left the palace at 29, ठीक है, अटेनमेंट एनलाइटन बोध गया एट 35, ठीक है, छह साल तपस्या मतलब इधर उधर घूमने के बाद, उनचास दिन तपस्या करने के बाद फाइनली उनको ज्ञान की प्राप्ति होती है। पहले पंद्रह में महाजनपद बुद्धिज्म, ओके, नहीं ऐसा नहीं है, ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया अंगुत्तर निकाया में सोलह महाजनपद लिखे गए हैं, ठीक है। सो यहां पर टीचिंग्स की अगर हम बात करें तो सबसे खास बात बुद्धिज्म की ये है कि वो मेटाफिजिकल डिस्कशंस को अवॉइड करता है कि व्हाट आफ्टर डेथ, ठीक है, आत्मा, मतलब वो कहते हैं कि भाई सबसे पहले तो ना आपको ह्यूमन लाइफ को समझो, ठीक है, ह्यूमन लाइफ में आपको क्या करना है, ठीक है, तो वो उसको समझना है। तो वो सबसे पहले फोर नोबल ट्रुथ की बात करते हैं, जैसे बाद में चलकर हम जो है सूफी और भक्ति मूवमेंट में गुरु नानक देव जी की बात करें कि नानक दुखिया सब संसार, तो ये भी कहते हैं कि सब दुखी हैं, ठीक है। दुख का कारण क्या है? तृष्णा, तृष्णा मतलब डिजायर, ठीक है, सब सब डिजायर है। अब डिजायर किसी भी चीज से, ठीक है, बच्चों से, प्रॉपर्टी से, बहुत सारी चीजों से, इससे डिटैच होना है। अब कैसे हो सकते हैं? अष्टांगिक मार्ग, अष्टांगिक, अष्ट मतलब एट फोल्ड पाथ, अष्ट माने आठ, ठीक है। तो इन्होंने क्या कहा, आठ फोल्ड पाथ, जिसमें वही अगेन अच्छा कंडक्ट होना चाहिए, ठीक है, आपको अच्छी आपकी वाणी होनी चाहिए, आपका अच्छा प्रोफेशन होना चाहिए, ये सारी बातें जो है यहां पर एट फोल्ड पाथ में कही गई हैं। इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट आता है, चार बुद्धिस्ट काउंसिल्स आती हैं, ठीक है, इस पे आपका बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। इस चार बुद्धिस्ट काउंसिल्स में देखो, जब बुद्धा जो है महापरिनिर्वाणा, ठीक है, जो जब उनकी डेथ होती है, उसके बाद जो है सारे जो मॉन्क्स हैं वो इकट्ठे होते हैं कि बुद्धा की टीचिंग्स को एक साथ लिखा जाए। तो यहां पर क्या होता है, फोर एटी थ्री बीसी राजगृह अजात शत्रु, ठीक है, अजात शत्रु अब करेंगे आगे, अजात शत्रु कौन था, कब था, ठीक है, राजा था, ठीक है, मगध का, और यहां पर प्रेसिडेंट ऑफ महाकश्यप, और यहां पर त्रिपिटक, तीन पिटक लिखे जाते हैं, ठीक है, विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक। देखो विनय पिटक क्या कहता है, रूल्स रेगुलेशंस, मतलब जब आप संघ में आएंगे जहां पर सारे मॉन्क्स रहते हैं उसमें रूल्स रेगुलेशंस क्या हैं, ठीक है। दूसरा है सुत्त पिटक, सुत्त पिटक में क्या है, फिलॉसफी, बुद्धा की टीचिंग्स हैं, ठीक है। और तीसरा हो गया अभिधम्म पिटक। तो अगेन उसमें डॉक्ट्रीन्स फिलोसफीज की बात की गई है। फिर सौ साल बाद फिर इकट्ठा हुए कि लाइक सौ साल में क्या होगा, धीरे धीरे कुछ कुछ हमेशा से दो पार्ट होंगे, आज भी है वो चीज, एक यंग लोग होंगे, एक आपका ओल्ड लोग होंगे, ठीक है। यंग लोग कहेंगे नए चेंजेस आने चाहिए, ठीक है, ये हमेशा से डिबेट चलती रही है, आज भी है ये डिबेट। पुराने लोग कहेंगे हमारे जमाने का समय बहुत अच्छा था जी, वो चीजें हैं, ये नई पीढ़ी तो बर्बाद हो चुकी है, ऑल that. ये कहानी सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल में भी सिमिलर यही थी बिल्कुल, ठीक है। सो वैशाली में हुई, ठीक है, और पावर सेंटर बदल चुका है, काल अशोक पैटर्नाइज्ड बाय सबकमी और डिवीजन इनटू स्थविरवादिन और महासंघिकास, ठीक है। तो यहाँ पर ये आ गया कि जी एक ओल्ड स्कूल है, एक न्यू स्कूल ऑफ थॉट है, ठीक है। इसमें जो है बटने शुरू हो गए। <clears throat> एक कह रहे हैं बिल्कुल ओल्ड टीचिंग्स पे हमें रहना है, एक कह रहे हैं नई चीजें जो है हमें इंक्लूड करनी चाहिए समय के साथ साथ। फिर आपका 250 बीसी पाटलिपुत्र, ठीक है, that is present day Patna, ठीक है, यहाँ पर देखो अशोक आ गया, ठीक है, मौर्यास, मौर्यास के समय पर एक बहुत अच्छा पुश मिलता है बुद्धिज्म को, ठीक है। मोगलीपुत्र टुस टिस, Buddhist missionaries were sent to other countries, मतलब जो एक्सपेंशन हुआ बुद्धिज्म का, बुद्धिज्म इवेंचुअली हम देखेंगे हिंदुइज्म के फोल्ड में आ गया, but South East Asia, China, Korea, Japan, Sri Lanka, सब जगह जो है बुद्धिज्म फैला। ओके, नेक्स्ट आता है आपका first CE Kashmir, Kanishka, Vasumitra, divided into Mahayana और हीनयान। ये फाइनल एक स्प्लिट था आप कह सकते हैं। तो इतने साल जो है लगभग 500 साल बाद जो है फाइनल जो है क्या होता है, एक स्प्लिट होता है महायान और हीनयान में। अब ये भी क्वेश्चन आपका यहाँ पर बनता है, ठीक है। सो सुत्त पिटक, ठीक है, discourses and sermons, largest section है Vinaya Pitaka, monastic rules, philosophy and doctrines, Abhidhamma Pitaka, ठीक है, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। हीनयान, हीन, हीन मतलब हीन मतलब छोटा, महा बड़ा, ठीक है, बड़ा पाथ। सो लेसर पाथ में क्या कहा गया, मोटा मोटा समझ लो कि भाई बुद्ध जो है इंडिविजुअल अपना मोक्ष प्राप्त कर सकता है, सबको नहीं करा सकता। तो मैं इंडिविजुअली अपने आप पे फोकस करूँगा, सोसाइटी पर कोई फोकस नहीं है। Follows follows core Buddha teaching, Pali scriptures हैं, self discipline, meditation for salvation, supported by Ashoka. But Mahayana क्या कहता है कि बाकी लोगों जो मतलब कह लीजिए जिसने ज्ञान की प्राप्ति कर ली वो बाकियों को भी मदद कर सकता है, ठीक है। आम इंसान भी जो है, इसमें कहा गया कि सिर्फ मॉन्क्स इसको अचीव कर सकते हैं, मॉन्क्स, ठीक है। इसमें कहा गया कि आम व्यक्ति भी इसको कह लीजिए निर्वाणा को अचीव कर सकता है। सो माध्यमिक योगचार फिलोसफीज, संस्कृत स्क्रिप्चर्स, इसमें खास चीज है, ये एक बहुत खास चीज आप देखेंगे डिफरेंस आ गया। क्या डिफरेंस आ गया?
बुद्धिज्म जब शुरू हुआ था, ठीक है, गौतम बुद्धा के समय पर, उन्होंने जो भाषा पकड़ी वो पकड़ी पाली भाषा, पाली जो कि आम लोगों की भाषा है, इसीलिए बुद्धिज्म जो है बहुत ज्यादा फैलाव हुआ उसका, बहुत ज्यादा लोगों ने उसको समझ पाए, ठीक है। वो बहुत ज्यादा संस्कृत का यूज नहीं कर रहा है, बहुत ज्यादा सोफिस्टिकेटेड लैंग्वेज का यूज नहीं कर रहा है। It is as good as saying कि आज के समय पर आप इंग्लिश का यूज कर रहे हैं या हिंदी का या जो भी रीजनल लैंग्वेज का यूज कर रहे हैं। इंग्लिश का यूज करेंगे तो लिमिटेड ऑडियंस है, ठीक है। जैसे ही आप हिंदी या रीजनल भाषा में आएँगे तो ज्यादा ऑडियंस है आपकी, आम जनमानस तक पहुँच सकते हैं। बट इवेंचुअली क्या हुआ, यहाँ पर आते आते फिर दोबारा से संस्कृत का जो है सुप्रीमेसी आ गई। ये भी एक कारण कहा जाता है बुद्धिज्म के डिक्लाइन का। चलिए, व्यूज बुद्धा एज गॉड। अब यहाँ पर बुद्धा को जो है गॉड की तरह उसकी मूर्ति पूजा होने लगी, तो ये काफी सिमिलर होने लगा जैसे हिंदुइज्म में था, ठीक है। Salvation through faith, devotion, mantras, ठीक है, ये चीजें आपको यहाँ पर देखते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है कि सेल्फिश फिलॉसफी है हीनयान, वो कह रहे हैं कि बहुत ज्यादा मुश्किल है, आम व्यक्ति इसको नहीं कर सकते हैं, आप अपने पे फोकस करें और अपने जो है गोल को अचीव करें, ठीक है। So that was the idea. Okay, next आता है वज्रयान। वज्रयान, अच्छा ये जो हीनयान है ये आपका जो डेवलप होता है, आप ऐसे समझो इंडिया के साउथ में, ठीक है, साउथ में जैसे श्रीलंका है, साउथ ईस्ट एशिया है, इंडिया के नॉर्थ में चाइना में, ठीक है, कोरिया में आपको ये महायान डेवलप होता हुआ दिखता है, ठीक है। वज्रयान की बात करें तो ये जो है वज्र बात करता है मैजिकल पावर्स की। ये आपको कहाँ पर डेवलप होता हुआ मिलता है? तिब्बत में डेवलप होता हुआ मिलता है। सिमिलैरिटीज अगर हम बात करें जैनिज्म और बुद्धिज्म की, तो दोनों ही ईस्टर्न इंडिया में डेवलप हुए, दोनों ही funded by Kshatriyas. Lower caste को ज्यादा अपील किया क्योंकि लोअर कास्ट सबसे ज्यादा प्रभावित थी, ठीक है, उनका कह लीजिए कहीं ना कहीं दमन था, ठीक है। इकोनॉमिकली पावरफुल वैश्यास को भी अगर आप जैनिज्म में देखेंगे तो जो वैश्य वर्ग है, ठीक है, जो कि इकोनॉमिकली पावरफुल हो चुका है बट हायरार्की में उसको थोड़ा नीचे रखा गया है, तो वो जो है किसकी तरफ जाता है, वो जैनिज्म की तरफ शिफ्ट होता है काफी ज्यादा, ठीक है। रिजेक्टेड ब्राह्मणिकल रिचुअल्स सेक्रीफाइसेस, तो यहाँ पर कास्ट सिस्टम को खत्म करने की बात नहीं की गई, टारगेट किया गया। दो चीजें हैं, एक तो है कि अबॉल, अबॉलिश कर दिया जाए, अबॉलिश करने की बात नहीं की गई है, ठीक है। So moral life over rituals, ये कहा गया कि रिचुअल्स को प्रैक्टिस ना किया जाए, नैतिक जीवन पे फोकस किया जाए, जीवन आपका जो भी आपका काम है, आपका जो भी मोक्ष है वो आपके काम से डेवलप तैयार होगा या काम कैसा है उससे होगा, ना कि आपके जन्म से, ठीक है। डिनाइड वेदास एज इनफॉलेबल, ये कहा गया कि भाई वेद जो इनफॉलेबल हैं, परम सत्य हैं, ऐसा नहीं है। और प्योर लाइफ की बात की गई है, निर्वाणा की बात की गई है, ठीक है। डिफरेंसेस की बात करें तो जैनिज्म काफी पुराना है विजावी हिंदुइज्म भी, और इवन जो है आपका बुद्धिज्म, मतलब जैनिज्म में यह भी कहा जाता है कि हिंदुइज्म से भी पुराना है। Jain soul, everything has a soul. अब जैन, जैनिज्म में अगर आप देखेंगे तो उसमें कहा जाता है हर एक चीज में सोल है, वो अहिंसा के कंसेप्ट को एक नेक्स्ट लेवल लेके जाता है, ठीक है। फिर वो हम देखेंगे दिगंबर और श्वेतांबर का कहानी, ठीक है। अहिंसा, so caste elimination, stronger emphasis in Buddhism, Jainism, strict asceticism for salvation, ठीक है। तो दिगंबर, श्वेतांबर, ये हम आगे कहानी चलते हैं। बोधिसत्व, ठीक है, एडिशनल कंसेप्ट्स। ओके, सो बोधिसत्व का कंसेप्ट यहाँ पर आता है। बोधिसत्व कहता है person on the path to Buddhahood, मतलब आप बुद्धा बनने के की ओर अग्रसर हैं, धीरे धीरे आप अपने आप को नॉलेज गेन कर रहे हैं। थेरावाद और अर्ली बुद्धिज्म में anyone aiming to be Buddha, ठीक है, जो बुद्धा बनने की कोशिश कर रहा है, जो उस पाथ की तरफ है, ठीक है, उसके बारे में यहाँ पर बात की गई है। अच्छा, यहाँ पर अब नेक्स्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है वो मुद्रास हैं, इस पे भी आपका क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। हाँ, little, little in Ladakh also, बिल्कुल ठीक, Vajrayana Ladakh is very similar, culturally very similar to that, ठीक है, बिल्कुल ठीक कहा आपने। अब आता है मुद्रास। सबसे पहला आता है जो है धर्म चक्र मुद्रा, ठीक है, धर्म चक्र मुद्रा। तो ये इस तरीके से जो है ये आपकी, ठीक है, अगर मैं if I have to say like this, so ये दिस इज लाइक दिस, ठीक है। तो ये जो है इस तरीके से मेंशन किया गया है। ये किस चीज को बताता है, जब उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई है, ठीक है। So symbolizes the wheel of dharma in motion teaching, ठीक है, ज्ञान की प्राप्ति हुई और उन्होंने पहला सरमन दिया कि अब चक्र घूम चुका है, ठीक है, अब जो है व्हील ऑफ चक्र, ठीक है, व्हील ऑफ धर्म इन मोशन। तो टीचिंग इस चीज को पहले सरमन को डिपिक्ट करता है। नेक्स्ट आपका आता है भूमि स्पर्श। भूमि स्पर्श मतलब जब उनको ज्ञान की प्राप्त हो गई तो विटनेस कौन है, विटनेस है ये धरती माँ, ठीक है, ये मदर गॉडेस जो है, ये धरती माँ जो है ये विटनेस है इस पर्टिकुलर सैल्वेशन का, इस ज्ञान की प्राप्ति का, ठीक है। तो उस भूमि स्पर्श को बताया गया है, represents the earth goddess as the witness, ठीक है जी। नेक्स्ट आता है वरद मुद्रा, गिविंग, गिफ्ट गिविंग, ठीक है, तो जिसमें कि आपका कहा गया है कि आप किस तरीके से चैरिटी, कंपैशन, ग्रांटिंग बून्स, आप चैरिटी करें, लोगों की मदद करें, ठीक है। तो यहाँ पर पाँच perfection, generosity, morality, patience, effort, meditation की बात की गई है। ये सारी चीजें है ना कि आप जब दान करते हैं, ये सारी चीजें आपको दूसरों को दान करना सिर्फ पैसा दान नहीं होता है, ठीक है, जेनरोसिटी दूसरों के प्रति, मोरालिटी, पेशेंस, एफर्ट्स, ये सारी चीजें, ठीक है। नेक्स्ट है आपका ध्यान मुद्रा।
ठीक है, ध्यान मुद्रा, अ, किया गया है। और इसमें जो है एक लेफ्ट हैंड में बाउल, बाउल मतलब कटोरा, मतलब कि आप कह रहे हैं कि हमने इस जीवन को, इसको त्याग दिया है, ठीक है, अ, renunciation in the left hand, ठीक है, तो दैट शोज कि आपने इस, इस मोह माया को त्याग दिया है। Represents meditating spiritual perfection, focus on dharma, ठीक है, तो इस चीज का फोकस किया गया है। सो दैट इज द, अ, ध्यान मुद्रा। नेक्स्ट आता है आपका अभय मुद्रा। ये, ये दिस इज द अभय मुद्रा, ठीक है, अभय मुद्रा मतलब फियरलेसनेस, ठीक है, भगवान आपको प्रोटेक्ट करेंगे, ठीक है। So symbolises protection, peace, dispelling fear, आप घबराओ नहीं, like God is with you, ठीक है, something use to represent preaching, Gandhara art. तो ये पाँच मुद्राएँ जो हैं यहाँ पर बुद्धिज्म से रिलेटेड हैं, जो अलग-अलग चीजों को दर्शाती हैं, ठीक है। तो एक बार दोबारा से देख लेते हैं सारी मुद्राओं को, ठीक है। पहला जो ये, ठीक है, ये, ये मुद्रा जो सर्कल वाली, जब पहले बार सरमन दिया गया, भूमि स्पर्श जो, अ, कह लीजिए धरती माँ है वो विटनेस है, ठीक है। उसके बाद आपका गिविंग, ठीक है, गिफ्ट्स को देना, जेनरोसिटी की बात की गई है, ठीक है। उसके बाद आपका फियरलेसनेस, ठीक है, फियरलेसनेस, और ये हो गया आपका मेडिटेशन का, ठीक है, ये हो गया आपका मेडिटेशन का, ठीक है। तो ये पाँच मेन मुद्राएँ हो गई। नेक्स्ट हम चलते हैं जैनिज्म पर। ये जो जो टॉपिक मैं आपको करवा रहा हूँ वो एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। थोड़ा सा Ancient History में, अ, कोशिश कर रहा हूँ कि हम याद भी करें, बोर हो सकता है थोड़ा सा, बीच में फैक्ट्स ज्यादा हो जाते हैं, बट ट्रस्ट मी ये वो वाले टॉपिक्स हैं जो बहुत सिलेक्टेड टॉपिक्स हैं जो बार-बार पूछे जाते हैं, उन्हीं को हम कवर कर रहे हैं, ठीक है। जो नहीं पूछे जाते वो मैं बहुत सुपरफिशियली टच कर रहा हूँ सिर्फ, ठीक है। ओके, आगे चलते हैं, जैनिज्म, ठीक है, Jainism. Conquerors referring to the conquering inner world, so जहाँ पर यह कहा गया है कि 24 तीर्थंकर हैं, गुरु हैं, ठीक है, प्रॉफिट हैं, जिस तरीके से भी आप उनको कह सकते हैं, जैन टीचर्स हैं, 24 इन टोटल। पहले हैं ऋषभनाथ, लास्ट हैं, अ, महावीर, ठीक है, Vardhaman Mahavir, all believe to be Kshatriyas, ठीक है, ये कहा जाता है कि वो सारे क्षत्रियाज हैं। यस, जी हाँ, इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। Vardhaman Mahavir, so Kshatriya prince who became the ascetic at 30, ठीक है, जैसे वो 29 में थे, ये 30 में, उनको, अ, कह लीजिए निर्वाणा अचीव हुआ था 35 में, इनको 42 में अचीव होता है। इसको कहा जाता है कैवल्य ज्ञान, ठीक है, कैवल्य ज्ञान कहा गया। नेक्स्ट आता है जैन टीचिंग्स की बात करें तो वो रिजेक्ट करते हैं क्रिएटर गॉड और वैदिक अथॉरिटीज की। जैसे हमने कहा कि जैनिज्म और बुद्धिज्म इसेंशियली काउंटर है बुद्धिज्म, अ, हिंदुइज्म में जो रिजिड प्रैक्टिसेस हैं। देखो दो चीजें हैं, एक तो हो गया हिंदू रिलीजन को क्रिटिसाइज करना, एक हो गया हिंदू रिलीजन में जो रिचुअलिस्टिक प्रैक्टिसेस हैं, जिसकी वजह से खासकर जो lower strata of the society है वो बहुत ज्यादा प्रभावित है, ठीक है। So believe in karma, transmigration of soul, ठीक है, इसकी बात करते हैं। और यहाँ पर जो है दो जो बहुत important Buddhist council, Pataliputra third century BC presided by Salbahu, second, ठीक है, वल्लभी, और जो है प्रिसाइडेड बाय देव दिगानी। और बहुत ज्यादा इस पे नहीं पूछता, पर जो आपकी बुद्धिस्ट काउंसिल है, चारों बुद्धिस्ट काउंसिल्स, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हाँ बिल्कुल ठीक, ठीक है। जैन सेक्ट्स में दो इंपॉर्टेंट जैन सेक्ट्स हैं, एक श्वेतांबर, एक दिगंबर। देखो अगेन जैसे कि हमने महायान और हीनयान पढ़ा, वहाँ यहाँ पर भी दो सेक्ट्स डेवलप हो गए। एक है श्वेतांबर, श्वेतांबर को आपने देखा होगा व्हाइट कपड़े, श्वेत, श्वेत मतलब व्हाइट, व्हाइट कपड़े पहन कर रखता है, कंप्लीट व्हाइट, ठीक है। यहाँ पर भी एक जो है व्हाइट कपड़ा रहता है। सो ये कहते हैं कि यहाँ इसमें और इसमें क्या फर्क है। दिगंबर में क्या होता है, कंप्लीटली नेकेड, ठीक है, कंप्लीटली नेकेड। बेसिकली उनका मोटिव क्या है नेकेड होने का, कि भाई सब कुछ त्याग दो। मतलब देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, पोजेशन, ठीक है। हमें लगता है कि ये मतलब वो बेशक रिलेशनशिप का पोजेशन हो, कपड़े, जो भी है, इंसान किस लिए जूझ रहा है कि मैं बहुत कुछ इकट्ठा कर लूँ, ठीक है। तो कह रहे हैं सब कुछ त्याग दो, इवन कपड़े भी त्याग दो। तो इसमें इंपॉर्टेंट ये चीज है दिगंबर्स में कि सिर्फ मेल जो हैं वो निर्वाणा को अचीव कर सकते हैं, फीमेल नहीं अचीव कर सकते। The female has to be born as males in the next, कह लीजिए बर्थ, ठीक है, टू अचीव, अटेन निर्वाणा, बट या कह लीजिए सैल्वेशन। श्वेतांबर कहते हैं कि नहीं, महिलाएँ भी अचीव कर सकती हैं। इसीलिए अगर आप देखेंगे इसमें आपको बहुत कम, क्योंकि बहुत मुश्किल है ये चीज करना, तो इसीलिए ये बहुत कम लोग फॉलो करते हैं। यहाँ पर आपको देखेंगे ज्यादा फॉलोअर्स मिलेंगे, ठीक है, ज्यादा फॉलोअर्स मिलेंगे। हाँ जी बिल्कुल ठीक है। तो ये एक फैक्टर है। यहाँ पर अहिंसा की बात करते हैं, बहुत मेजर प्रिंसिपल है अहिंसा की। इस लेवल पर बात है कि हर चीज में लाइफ है, आप किसी भी चीज को नुकसान नहीं पहुँचा सकते, जैसे कि पत्थर है, ठीक है, हर चीज की जो है यहाँ पर लाइफ की बात की गई है। Positive influence on language, literature, art, architecture, obviously इसका इन्फ्लुएंस जो है यहाँ पर आता है। इवेंचुअली अगर आप देखेंगे सदर्न इंडिया में और कर्नाटका में जो है जैनिज्म काफी ज्यादा फलता फूलता है, ठीक है, और प्रेजेंट डे राजस्थान और गुजरात में, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आपका आता है 16 महाजनपद, ठीक है। 16 महाजनपद को देख लेते हैं कहां कहां पर है, लोकेशंस इंपॉर्टेंट है, मैच द फॉलोइंग में लोकेशन पूछता है। तो सबसे पहले हम ईस्टर्न पार्ट से चलते हैं। तो सबसे ईस्टर्न में आपको मिलता है अंग, चंपा, ठीक है, चंपा इसकी कैपिटल है। मगध, मगध की कैपिटल है राजगृह, ठीक है।
व्रिज या वज्जी, ठीक है, जहाँ पर आपको रिपब्लिक मिलता है, वज्जी नॉर्थ बिहार, ठीक है, इसमें कई सारे क्लैंस मिलते हैं आपको, वज्जी में कई सारे क्लैंस मिलते हैं, कई सारी ट्राइब्स मिलती है बेसिकली, ठीक है। फिर आपका काशी, काशी तो आज भी नाम लिया जाता है वाराणसी का, ठीक है, वाराणसी का। और ओके नेक्स्ट आता है आपका मल्ल, ठीक है, मल्ल आप कह सकते हैं प्रेजेंट डे ईस्टर्न यूपी जो है ब्रॉडली। देन आपका, अ, कौशाल, पंचाल, ठीक है, ये आपका प्रेजेंट डे उत्तर प्रदेश में आप देख सकते हैं। कुरु, कुरुक्षेत्र, कुरु, ठीक है, अ, कुशीनगर मैं आऊँगा, मैं फर्दर एग्जैक्ट लोकेशंस भी बताऊँगा, ठीक है, थोड़ा सा पहले मैं एक ब्रॉड आइडिया दे रहा हूँ अभी, ठीक है, ओके, अ, देन अवंती, ठीक है, प्रेजेंट डे जो मध्य प्रदेश उज्जैन वाला जो रीजन है वो कहा जाता है। सबसे सदर्न मोस्ट में अशक, ठीक है, अशक, और उसके बाद आपका जो प्रेजेंट डे ईस्टर्न जो कह लीजिए आपका राजस्थान है, मत्स्य, ठीक है, मत्स्य। तो एक एक करके सारे महाजनपद को देख लेते हैं। अंग, ठीक है, अंग की चंपा कैपिटल है, स्वर्ण भूमि, अ, जो साउथ ईस्ट एशिया के साथ इसका बहुत ज्यादा ट्रेड है, पर चंपा क्या है, ये अंग क्या है, थोड़ा वीक है, इसको इवेंचुअली मगध सबसे पहले कंट्रोल कर लेगा, ठीक है, सो इसीलिए इसकी सिग्निफिकेंस है ट्रेडर्स के लिए। फिर आता है, अ, आपका वज्जी, वैशाली, वन महाजनपद जो कि रिपब्लिक, जिसमें आपको बहुत सारी ट्राइब्स मिलती हैं, लिच्छवीज, विदेहाज, अ, ज्ञानत्रिकाज, ठीक है, जो महावीर का क्लैन है, और लिच्छवीज, लिच्छवी प्रिंसेस के साथ शादी की जाती है बाद में चलकर। देखो तीन तरीके से कंट्रोल किया जाता है, तीन तरीके से। एक बड़ा राजा दूसरे टेरिटरीज को कैसे कंट्रोल कर सकता है, तीन तरीके से। पहला तरीका है शादी करके, ठीक है, उस दूसरे राज्य की जो प्रिंसेस है उससे शादी करके। दूस-, तीस-, दूसरा है लड़ाई करके जीत कर। तीसरा है अगर वो पावरफुल है, इक्वली पावरफुल है, ठीक है, तो उसकी मदद करके, उसको दोस्त बनाकर, ठीक है। तो यहाँ पर वही किया जाएगा मग-, मगध के द्वारा, देखेंगे आप आगे। सो, अ, वजी हो गया, देन मल्ल, दैट इज कुशीनगर और पवा, रिपब्लिक स्टेट है। अ, बुद्धा ने लास्ट अपना जो महापरिनिर्वाण है वो यहीं पर था, ठीक है, अ, एट कुशीनगर। देन आपका, अ, अच्छा वज्जी दो बार मेंशन हो गया, चलो ठीक है, अ, मल्ला ये दो बार मेंशन हो गया। Kaushambi, Kaushambi confluence of river Ganga Yamuna, modern day Allahabad. So king Udayan, king Udayan बहुत फेमस है भाई। किंग, किंग उदयन क्यों फेमस है? Uh, thank you, thank you so much. Please do help in sharing these sessions if you are liking the session, ठीक है, if you are liking the session please do share with other students as well. King Udayan है central character in Sanskrit dramas like Swarna. अच्छा, King Udayan was like Allahabad का रूलर है और इस बाद में चलकर ना ये सेंट्रल कैरेक्टर है तीन बहुत इंपॉर्टेंट कह लीजिए बुक्स का, तीन इंपॉर्टेंट रचनाओं का ये सेंट्रल कैरेक्टर रहा है, ठीक है। स्वप्न वास वासवदत्त जो भाष के द्वारा लिखी गई है, रत्नावली और प्रियदर्शिका हर्षा के द्वारा लिखी गई है। इनका ये, इनमें मेनली रोमांटिक स्टोरीज हैं, ये इसका सेंट्रल कैरेक्टर है, ठीक है, सेंट्रल कैरेक्टर है। हाँ, नेक्स्ट आता है Chedi Shuktimati, king was Shishupal, mentioned in Mahabharat. Mahabharat में भी इसके बारे में लिखा गया है। पंचाल की बात करें, पंचाल नरेश, कई बार आपने महाभारत में सुना होगा पंचाल नरेश। कौन थे पंचाल नरेश? अहिचित्र, मॉडर्न डे बरेली, बरेली के बाजार में, ठीक है, झुमका गिरा। कुरु वेस्टर्न यूपी, ठीक है, इंद्रप्रस्थ। सो महाभारत जो है इसी कुरु क्लैन की लड़ाई को बताता है, ठीक है। नहीं, करंट लोकेशन, करंट जो है, देखो जनरली क्या पूछा जाता है, जनरली इसमें मैच द फॉलोइंग में, अ, लोकेशंस पूछी जा सकती हैं और इंपॉर्टेंट ये वाली चीजें पूछी जा सकती हैं, कैपिटल्स भी पूछी जाती हैं, तो थोड़ा सा ध्यान में रखना है, बस इतना ही ध्यान रखना है, सोलह महाजनपद में और कुछ भी नहीं है, ठीक है। आ, हाँ ठीक है, द्रौपदी फादर, बिल्कुल ठीक कहा, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं, तो ये शादी हुई ना साथ वाली स्टेट की प्रिंसेस से। Okay, Shurasena Mathura, so its king was Avantiputra, disciple of Avantipura, disciple of Buddha. Matsya eastern Rajasthan, Virat Nagar, Virat Nagar Matsya, ठीक है, ईस्टर्न जो है राजस्थान हो गया आपका, और विराट नगर। अवंती माहिष्मती साम्राज्य है ना, Baahubali Mahishmati, so south Avanti Mahishmati, north Avanti Ujjain, ठीक है। इसीलिए ये अगर आप देखेंगे विंध्या रेंज, आप मूवी में भी देखेंगे तो पहाड़ी इलाका दिखाया गया है, ठीक है, पहाड़ी इलाका दिखाया गया है। Okay, Ashak situated on the bank of Godavari river, Potli modern Nizamabad Telangana, ठीक है, मॉडर्न निजामाबाद। सो ओनली महाजनपद जो साउथ ऑफ विंध्यास में था, साउथ ऑफ विंध्यास में था, ठीक है, अशक। ओके, नेक्स्ट आता है Gandhara, north west Pakistan, that is Taxila, ठीक है, दैट इज तक्षशिला। अ, गंधार का राजा कौन था महाभारत में? गंधार बताओ, चलो कमेंट सेक्शन बॉक्स में, अगर थोड़ा बहुत महाभारत देखी है उसमें मेंशन होता है। सो, इसमें बहिस्तान, अ, इंस्क्रिप्शन आपको मिलती है, conquest of Gandhara by Achaemenid Persians in the second half of six century BC. North west के जो प्रोविंस महाजनपद हैं वो कंट्रोल करना शुरू कर देंगे, पहले पर्शियन रूलर्स कंट्रोल करेंगे, फिर बाद में कौन आएगा, अलेक्जेंडर आएगा। तो ये वे-, जो नॉर्थ वेस्ट वाले प्रोविंसेस हैं जो प्रेजेंट डे कह लीजिए पाकिस्तान में है, उनको ठीक है, शकुनी मामा, यस वेरी गुड, ठीक है, गंधार से यस, ठीक है, तो शकुनी मामा, तो ये जो है इसको सबसे पहले कंट्रोल किया जाता है, ठीक है। कंबोज, कंबोज आज भी सरनेम है, अगर आप पंजाब वाले रीजन में जाएँगे कंबोज सरनेम मिलता है। North west Pakistan, Poonch, that is, uh, J and K, so geographical location, Uttarpath, तो ये ट्रेड का बहुत इंपॉर्टेंट रूट होंगे ऑब्वियसली। जो नॉर्थ वेस्ट है, uh, जो मगध है प्रेजेंट डे बिहार, ठीक है, वहाँ से आप पूरा मान के चलो Bihar, UP, Haryana, Punjab, north west, फिर पाकिस्तान वाले पंजाब में पहुंचोगे तो पूरा ट्रेड रूट है। फिर फर्दर आप सेंट्रल एशिया में ट्रेड कर रहे हो, ठीक है, तो they are very important. So चलो, तो ये हो गया आपके। इसमें फीचर्स की अगर हम बात करें तो दो तरीके के थे, मैंने आपको बताया था। तीन जो हैं आपके क्या हैं, तीन हैं जो रिपब्लिक्स हैं और बाकी तेरह जो हैं वो क्या हैं आपके, अ, जो राजा है, किंगडम्स हैं, ठीक है, वहाँ पर। सो गण संघ में क्या है, सो महाजनपद डिसेंट्रलाइज्ड है, नॉन हेरिडिटरी है, ठीक है, काउंसिल चीफ्स हैं यहाँ पर, ठीक है, गण संघ में, और यहाँ पर राजा है, ठीक है, सेंट्रलाइज्ड है, हेरिडिटरी रूलर है, ठीक है। अगर यहाँ पर हम बात करें so most of the based in foothills of Himalayas, ठीक है, अ, जो पहाड़ों का फुटहिल्स है वहाँ पर आपको ये मिलते हैं सभा और समितिज वाले, गण वाले, गण संघ, ठीक है। प्लेन एरियाज में आपको क्या है, क्योंकि सरप्लस है, राजा स्ट्रांग है, स्टैंडिंग आर्मी है, तो वहाँ पर आपको ये चीज देखने को मिलती है। वैसे भी अगर आप देखें पहाड़ी कल्चर में ज्यादा वाद विवाद होता है, बातचीत होती है, ठीक है, प्रेजेंट में आपको वो चीज नहीं मिलती है, ठीक है, प्लेन इलाके में, ठीक है। Republic governance decisions made through debate, discussion, voting in the, uh, Sant Gara assembly, तो ये आप देखने को मिलता है। मोनार्की में क्या है, मंत्री परिषद आ गया, राजा है प्रॉपर, ठीक है, राजा है उसका मंत्री परिषद है। हाँ, जो गंधार रीजन है दैट इज अफगानिस्तान, बिल्कुल ठीक कहा, ठीक है, okay. So religious tolerance generally आपको अनऑर्थोडॉक्स व्यूज नहीं एक्सेप्ट मिलते हैं किंगडम में, ठीक है। अ, Brahmanical system did not tolerate other views, but यहाँ पर आपको ऑल्टरनेट व्यूज देखने को मिलने शुरू हो गए, ठीक है। महावीर आ गए, बुद्धा आ गए, ऑल्टरनेट व्यूज देखने को मिल रहे हैं। यहाँ क्लैन की लॉयल्टी है, ट्राइब के प्रति लॉयल्टी है, यहाँ पर राजा के प्रति लॉयल्टी है, ठीक है, कास्ट के प्रति लॉयल्टी है। ओके, फिर आपका जो है ये पर्टिकुलर टाइम, अब इवेंचुअली क्या होता है, इवेंचुअली आपका, अ, डेवलप कौन होता है, मगध एम्पायर। देखो मगध एम्पायर के डेवलप होने में तीन चार कारण समझ लो। सबसे पहला कारण क्या है, आयरन, ठीक है, झारखंड वाला रीजन, बिहार, सदर्न बिहार और झारखंड, आयरन है, आयरन ओर है, तो आयरन मिल गया तो आपसे क्या होगा, आपका एग्रीकल्चर अच्छा होगा, आपकी फौज अच्छी होगी, फौज के लिए हथियार होंगे और, अ, एग्रीकल्चर के लिए औजार होंगे। फिर दूसरा चीज है नदी, ठीक है, नदी से आप ट्रेड अच्छा कर पाओगे, पानी है, पानी है तो अग-, अगेन खेती अच्छी होगी। तीसरा पॉइंट यहाँ पर क्या है, जंगलों से हाथी मिल रहे हैं, हाथियों से क्या होगा, दूसरे फौज की सेना पर आप अटैक कर पाओगे अगर उसने कोई फोर्ट बना रखा है, किला बना रखा है, उसको भेदने में भी जो है बड़े हाथी काम आएँगे। तो ये कुछ मेजर कारण रहे मगध, और ऑब्वियसली बाकी आखिर में कहेंगे कि बहुत अच्छे रूलर्स थे, ठीक है, बहुत शक्तिशाली रूलर्स थे। तो ये जो है कारण रहा मगध एम्पायर के राइज का। तो सबसे पहले किसको कंट्रोल किया जाएगा? सबसे पहले किसको कंट्रोल किया जाएगा? पड़ोसी को। तो पड़ोसी जो है अंग को जो है अपने कब्जे में लाया गया। तो यहाँ पर तीन मेन डायनेस्टीज मिलती है, हर्यंक डायनेस्टी, ठीक है, शिशुनाग डायनेस्टी और उसके बाद नंदा डायनेस्टी, ठीक है। इसमें आप अगर देखेंगे बिंबिसार, अजातशत्रु, उदय, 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 उदयन, ठीक है, उदयन या उदय भद्रक कहा जाता है। अब इसमें बिंबिसार जो है इसको शुरू करता है। अब, अब बताओ पहली बुद्धिस्ट काउंसिल कब हुई थी? पहली बुद्धिस्ट काउंसिल कब हुई थी? आ, हाँ, साइंस वाला सेशन भी लेकर आऊँगा, ठीक है, साइंस वाला सेशन आएगा, ठीक है, don't worry. So will bring science also. Inter Janapad conflict, the periods of frequent conflicts between Mahajanapada, या महाजनपद में काफी ज्यादा कंफ्लिक्ट होता है। और यहाँ पर आपको मगध का राइज मैंने आपको बता दिया, पहली डायनेस्टी है बिंबिसार जो है वो मिलती है आपको हर्यंक डायनेस्टी। अब आगे चलते हैं, ब्रीफ पॉइंट्स, आपको बहुत ज्यादा कहानी नहीं पढ़नी है इसमें, ठीक है। अब देखो कंटेम्प्रेरी ऑफ बुद्धा और Mahavir, Bimbisara, expansion strategy, three prong strategy, ठीक है, 483 बीसी, ठीक है। मैट्रिमोनियल अलायंस, अब ये क्या करता है, तीन चीजें करता है, ठीक है। बिंबिसार, बिंबिसार मैट्रिमोनियल अलायंस करता है, जिस किसके साथ करेगा, दूसरे भाई लड़ाई करो, शादी करो, ठीक है। जो इक्वल पावर में है, इक्वल पावर में दूसरा है अवंती, ठीक है, प्रेजेंट डे उज्जैन के आसपास, तो उसको जो है क्या करता है, मदद करता है, ठीक है, उसको मदद करता है, फिजिशियन भेजता है अपना, डॉक्टर भेजता है ऐसे समझ लो, और इसको कॉन्कर करता है चंपा अंग को, ठीक है। नेक्स्ट आपका अजातशत्रु आता है, ठीक है, Magadha king followed Bimbisara policy, ठीक है, बहुत ज्यादा ग्रो करता है, कॉन्क्वेस्ट करता है, मीटिंग विद बुद्धा और convene the first Buddhist council. पहली बुद्धिस्ट काउंसिल को कन्वीन कौन करता है, अजातशत्रु, ठीक है। और कहाँ पर क्या जाता है, हाँ जी, राजगृह, ठीक है। सो क्योंकि वो, अच्छा एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये पाँच तरफ से पहाड़ों से घिरा हुआ इलाका है, ठीक है, पाँच तरफ से पहाड़ों से घिरा हुआ इलाका है, इसलिए एक नेचुरल प्रोटेक्शन है वहाँ पर। उदयन आता है, न्यू कैपिटल बनाता है, ठीक है, बहुत ज्यादा नहीं, डायनेस्टिक डिक्लाइन आपको देखने को मिलता है। फिर आपका शिशुनाग डायनेस्टी आती है, ठीक है, जो मगध मिनिस्टर अमत्या है वो हराता है और पावर में आ जाता है, और ये जो है अवंती को हराता है शिशुनाग, ठीक है, शिशुनाग जो डायनेस्टी है, ठीक है।
देन आपका काल अशोक है, बहुत खास इसमें नहीं है कुछ, बस ये पॉइंट ध्यान रखना है काल अशोक में कि सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल इसके समय पर होती है, सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल इसके समय पर होती है, ठीक है जी, ठीक है, ओके। नेक्स्ट आपका आता है महापद्मानंदा और धनानंद। ये तो आपने बहुत बार, कई बार सीरियल के किस तरीके से मतलब कहा जाता है कि अपमान किया चाणक्य का, फिर चाणक्य ने कहा कि जैसे कहता ना कि शिक्षक कभी साधारण नहीं होता है, ठीक है, तो मैं भी ये कहना चाह रहा हूं शिक्षक कभी साधारण नहीं होता है, ठीक है। तो, अ, जो मतलब धनानंद जो है जब चाणक्य का वो करता है, फिर वो कहता है कि ये तुम्हारा जो साम्राज्य है इसको मैं बिखेर दूंगा, मतलब खत्म कर दूंगा। फिर वो किस तरीके से चंद्रगुप्त मौर्य को तैयार करता है, इस तरीके की कहानियां जो हमने कई मतलब बचपन से आई थिंक आप सबने सुनी होंगी, अ, या कभी ना कभी इसको पढ़ा होगा, सुना होगा, ठीक है। सो ये जो है अब नंदा डायनेस्टी में सबसे खास चीज क्या है, ठीक है, अ, हाँ चंद्रगुप्त मौर्य को तैयार करता है। सो महापद्मानंद जो है नंदा डायनेस्टी में सबसे बड़ा जो एम्पायर ग्रो करता है वो नंदा डायनेस्टी ग्रो करता है, ठीक है। फर्स्ट नॉन क्षत्रिय डायनेस्टी कहा जाता है, एम्पायर बिल्डर, अ, बहुत सारे जो है कह लीजिए कलिंग को, कोशाल को कैप्चर किया, लास्ट किंग रहा। फिर उसके बाद आपका क्या आता है, मौर्य डायनेस्टी आ जाता है, ठीक है, यस, ठीक है। तो ये कहानी आपने सुनी है। रीजन फॉर मगध सक्सेस ये मैंने आपको बता दिया क्या क्या है। राजगृह नेचुरली फोर्टिफाइड है, फिर उसके बाद पाटलिपुत्र आ गया, स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, नदी के किनारे पर है, जो प्रेजेंट डे पटना है, ठीक है। Agriculture fertile, military leadership, expansion, ये मैंने आपको सारे पॉइंट बता दिए हैं कि मगध ग्रो क्यों किया। उसके अलावा आपका different aspect of age of, uh, जो है महाजनपद। अब इसमें आप देखेंगे क्या-क्या चीजें हैं महाजनपद में, ओवरऑल महाजनपद में, ठीक है। वो कह रहा है कि महानगर, लार्ज सिटीज डेवलप हो गई, राजधानी जो आज भी हम राजधानी यूज करते हैं, कैपिटल सिटी, पूरा फोर्टिफाइड टाउन, निगम है ना, नगर निगम, ठीक है, मार्केट टाउन, नगर, स्मॉल टाउन, नगरक। तो बहुत सारी टर्मिनोलॉजीज आज के समय पर जो हम यूज करते हैं ये आपको उस समय से मिलती हैं। अगर आप देखोगे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जो है जब यूज करते हैं तो वो, अ, 75 जिले नहीं बोलते हैं, डिस्ट्रिक्ट नहीं बोलते हैं, वो 75 जनपद बोलते हैं कि, अ, 75 के 75 जनपद में हम ये करेंगे, ठीक है। तो वो जनपद यूज करते हैं, ठीक है, आप ध्यान देना। Okay, so three type of villages existed as suggested in Vinaya Pitaka. तो तीन तरीके के गांव थे, ठीक है, अ, जो है sub urban village, strategic village, religious, border village, religious village. इसमें जो क्वेश्चन पूछा गया है वो ब्रह्मदेय का पूछा गया है। ब्रह्मदेय होता है, अ, ब्राह्मण्स को जो ग्रांट्स दी जाती थी, लैंड ग्रांट्स दी जाती थी, ठीक है, land grants given to Brahmans, ठीक है। तो ये जो है क्या कहलाता है, ब्रह्मदेय, ठीक है। ये टैक्स फ्री लैंड्स होता था, ठीक है। तो ये कह सकते हैं कि उनको रिस्पेक्ट के लिए ये ब्रह्मदेय दिया जाता था।
ठीक है, नेक्स्ट है आपका गिल्ड्स। जैसे मैंने आपको बताया कि जो वैश्य वर्ग है, जो बिजनेस क्लास है, जो मर्चेंट क्लास है, वो काफी ज्यादा डेवलप कर चुकी है। तो यहाँ पर आपको क्या मिलता है, क्राफ्ट्समैन और श्रेणीज, गिल्ड्स मिलने शुरू हो गए। मतलब जैसे मैंने आपको कहा कि भाई पॉटरी, बर्तन बनाने वाले हैं, सोने का व्यापार करने वाले हैं, कपड़े का व्यापार करने वाले हैं, तो ये अलग-अलग मतलब गुट बनने शुरू हो गए, ठीक है, एक वर्ग बनने शुरू हो गए, ठीक है। So artisan merchants for self regulating groups based on their professions. तो ये कहते हैं ना, एक स्किल बेस्ड काम है, तो मतलब फादर से सन, फिर ग्रैंड सन, इस तरीके से वो स्किल्स ट्रांसफर होती जाएँगी, वो उसी पर्टिकुलर स्किल्स में काम करते जाएँगे। सेठी हाई रैंकिंग बिजनेसमैन, सेठी सरनेम आज भी है, ठीक है, सेठी। और मर्चेंट स्ट्रीट्स, डेजिग्नेटेड एरियाज जहाँ पर आर्टिशन मर्चेंट्स, अ, रहते हैं, ठीक है। ट्रेड रूट उत्तर पथ, दक्षिण पथ, ठीक है, ये डेवलप हो गए आपके। अ, पंच मार्क्ड कॉइन्स डेवलप हो गए, ठीक है। निष्क एक जो मेनली बार्टर सिस्टम है, बट करेंसी भी एक मतलब आपको यहाँ पर दिखनी शुरू हो जाती है, पंच्ड मार्क्ड कॉइन्स जो है मिलने शुरू हो गए। टैक्सेस की बात करें, अ, वॉलेंट्री टैक्सेशन खत्म हो गई जी कहानी, ठीक है, ओरिजिनली वॉलेंट्री, फिर मैंडेटरी टैक्स कलेक्शन हो गया। और एग्रीकल्चर जो है एक्सपेंशन हुआ, अ, क्योंकि आयरन था, और राइस मिलना शुरू हो गया क्योंकि ईस्टर्न इंडिया में पहुँच चुके हो, ईस्टर्न इंडिया में बारिश हो रही है, अ, चावल की खेती बहुत अच्छी हो रही है, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम की बात करें तो किंग का एडवाइजरी काउंसिल है, परिषद है, मंत्री परिषद आ गया, ठीक है। और इसमें प्रॉपर ऑफिशियल्स आने शुरू हो गए, जैसे कम्मिकाज, कम्मिकाज कस्टम ऑफिशियल है, ठीक है। वैसे ही शुल्क अध्यक्ष, अध्यक्ष, ठीक है, अध्यक्ष वर्ड आज भी यूज होता है, शुल्क माने टोल, ठीक है, तो टोल, मैनेज टोल्स, राजभत, पूरा का पूरा राजा के पैलेस को प्रोटेक्ट करना, safety of travellers and their belongings, ठीक है, तो उनको इंश्योर करना। लीगल जुडिशियल सिस्टम में shift from tribal laws, tribal laws से अब धीरे धीरे आप कहाँ पर आ गए, प्रॉपर सिविल और क्रिमिनल कोर्ट, जैसे कि अर्थशास्त्र में लिखा गया है, अर्थशास्त्र में प्रॉपर आप लॉज डिफाइन करने शुरू कर दिए कि ये अगर, अ, आप कार्य करोगे तो ये सजा मिलेगी। पर यहाँ पर जैसे आज के समय पर हम किस तरीके का जुरिस्प्रूडेंस देखते हैं, रिफॉर्मेटिव, हम किसी को कहते हैं कि इस, ये क्राइम और क्रिमिनल अलग है, क्रिमिनल को अगर आप रिफॉर्म करोगे तो वो ठीक होके दोबारा सोसाइटी का मेन पार्ट बन सकता है। ये कहानी तब नहीं थी, तब तो सिंपल कहानी थी, an eye for an eye, तुमने ये काम किया है तुम्हें ये सजा मिलेगी, कठोर सजा मिलेगी, ठीक है। तो कठोर सजाएँ दी जाती थी एक order in the society ensure करने के लिए, ठीक है। सो अनइक्वल जस्टिस था, मतलब जो ब्राह्मण थे उनको कम, ठीक है, शूद्र को ज्यादा, ठीक है, इस तरीके की रेट्रोबेटिव जस्टिस था, ठीक है। अ, किनशिप की कहानी थी यहाँ पर, स्ट्रॉन्ग किनशिप बॉन्ड्स हैं, ठीक है। अ, इवन कोई अगर अपना परिवार छोड़ के, जो मान लो बुद्ध, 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 अ, संघ में रहना शुरू कर दिया या जैनिज्म को फॉलो कर रहा है, तो वो भी अपने कह लीजिए, अ, उसके साथ जो किनशिप है, ठीक है, जो ट्राइब है उसके साथ अपने लिंक्स मेंटेन करता है। महिलाओं की कंडीशन बहुत धीरे धीरे पुअर हो गई, ठीक है, सोसाइटल लिमिटेशंस हो गई, और endogamous marriages and marriages restricted within the caste. अब धीरे धीरे कास्ट सिस्टम डेवलप हो चुका है। पहले तो गोत्र सिस्टम की बात हो रही है कि सेम गोत्र में शादी नहीं, ठीक है, अब तो बहुत मतलब महाजनपद हो चुका है, टेरिटरी पॉपुलेशन बढ़ चुकी है, तो आप कह रहे हैं कि सेम कास्ट में शादी नहीं होगी, ठीक है, सॉरी सेम गोत्र में नहीं शादी होगी, कास्ट में सेम शादी होगी, ठीक है, तो ऐसा नहीं होगा कि लोअर कास्ट में या उसमें शादी की जाएगी, ठीक है। Gender roles, societal expectations define ideal, तो इसमें आप जो अब आप यहां पर आपका एनसीईआरटी का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल आता है। एनसीईआरटी जो ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटीज हैं उसके भी मैंने लेक्चर्स लिए हैं, प्लीज उनको भी पढ़ लीजिएगा, ठीक है, जो भी इन सेशंस को देख रहे हैं। थोड़ा सा मेहनत है, पर अगर आप उसको पढ़ लेंगे ट्रस्ट मी आपको बहुत मदद मिलेगी पेपर में, आपके एंशिएंट मेडिवल मॉडर्न हिस्ट्री के क्वेश्चन नहीं छूटेंगे, दैट्स माय प्रॉमिस। उसमें आठ तरीके की मैरिज लिखी है, पहले चार तरीके की मैरिज एक्सेप्टेबल है, बाकी चार तरीके की मैरिज एक्सेप्टेबल नहीं है, ठीक है, बाकी चार तरीके की मैरिजेस एक्सेप्टेबल नहीं है। आ, किस टाइप के क्वेश्चन फॉर्म कर सकता है वो भी थोड़ा बता दें। अच्छा, इसमें जो क्वेश्चन बनते हैं, देखो जो क्वेश्चन इसमें बनते हैं महाजनपद से, वो कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, जैसे मैंने आपको मैरिज वाला क्वेश्चन बताया, ठीक है, कि चार आठ तरीके की मैरिज थी, चार तरीके की मैरिज अलाउड है, चार तरीके की मतलब ओके है, चार तरीके की नहीं है, ठीक है, ये सारी चीजें। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, महाजनपद में uh, के समय पर जो है सोसाइटी मतलब महिलाओं का uh, रोल बहुत अच्छा था, ठीक है, वो कोई भी प्रोफेशनल नहीं है ऐसा, ठीक है, तो इस तरीके की जनरल स्टेटमेंट्स पूछ सकता है। एग्रीकल्चर को लेकर पूछ सकता है कि आयरन था यूज में नहीं उस समय पर, राइस कल्टीवेशन आ गया था या नहीं, ठीक है, ये ऑफिशियल्स के नाम पूछ सकता है, ये क्वेश्चन आपका पूछा जाता है। तो इस तरीके के क्वेश्चन जो है देखे जाते हैं, मतलब पूछे जाते हैं, ठीक है। पॉटरी, ये क्वेश्चन आपका पूछा गया, अभी रिसेंटली पूछा गया है। पेंटेड ग्रेवेयर से नॉर्थ ब्लैक पॉलिश्ड वेयर, अब ये इसमें शॉर्ट फॉर्म पूछ लिया था पेपर में, लाइक एन बी पी डब्ल्यू, अब बहुत लोगों को समझ ही नहीं आया पेपर में, ठीक है, तो ये लिख दिया P G W N B P W, ठीक है, तो ये सीधा पूछ लिया। सो अब इसमें क्या है, ये शो कर रहा है कि सोसाइटी और ज्यादा इवॉल्व कर चुकी है और ज्यादा टेक्निक्स आपको बेहतर पता हो चुकी है, ठीक है, तो ये बर्तन जो है ये शो करता है कि डेवलप हो चुका है। नेक्स्ट आपका चलते हैं हम इंडो ईरानियंस, ठीक है, इंडो ईरानियंस जो, या कह लीजिए ईरानियन जो रूलर्स हैं, पर्शियन रूलर्स हैं, ये आने शुरू हो गए, ठीक है। एक्मेनियन एम्पायर, अभी ईरान जो है इस्लाम के अंतर्गत नहीं आया है, ठीक है, इस्लाम के अंतर्गत नहीं आया है, ठीक है, ये ध्यान रखना। First conqueror to lead an expedition into India, captured Gandhara region. अब अफगानिस्तान वाला रीजन कौन सा है, गंधार रीजन, तो उसको कैप्चर कर रहा है, ठीक है, साइरस। फिर आपका दारियस, दारियस है, ठीक है, grandson of Cyrus, conquered the Indus valley, Punjab region तक कैप्चर कर लेता है, ठीक है। फिर जेरेक्स है, सोल्जर्स, गंधार रीजन के सोल्जर्स को अपनी आर्मी में जो है जगह देता है या कह लीजिए इंटीग्रेट करता है। फिर उसके बाद आपका पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी रहती है नॉर्थ वेस्ट इंडिया में। नॉर्थ वेस्ट इंडिया में जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, इसका नुकसान क्या होता है कि कोई भी, आप देखोगे कि ईस्टर्न इंडिया में तो मगध एम्पायर जो है काफी डेवलप हो गया, ठीक है, उन्होंने अपना अपने अंदर जो है अंतर्गत जो है काफी सारे जो महाजनपद थे उनको कंट्रोल में ले लिया। नॉर्थ वेस्ट रीजन में कोई भी कंट्रोल में नहीं है, आपस में लड़ रहे हैं। इसका फायदा किसने उठाया? पर्शियन रूलर्स ने उठाया, ठीक है। अच्छा, पर्शियन इन्वेजन का इंपैक्ट क्या हुआ? ट्रेड बढ़ा, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट का, इंडिया का, ठीक है, उनके साथ कॉइनेज इन्फ्लुएंस, तो यहाँ पर आपको एक टाइप ऑफ इन्फ्लुएंस, कॉइन का इन्फ्लुएंस जिसमें राजा शो हो रहा है, ठीक है, राजा शो हो रहा है, कोई पर्टिकुलर जगह वहाँ पर शो हो रही है। स्क्रिप्ट, खरोष्टी स्क्रिप्ट, ठीक है, बाद में चलकर हम देखेंगे जो अशोक है वो अपने पिलर्स में खरोष्टी स्क्रिप्ट को यूज करता है, तो ये जो है काफी पर्शियन से, पर्शिया से इन्फ्लुएंस है, ठीक है, तो ये बाद में चलकर खरोष्टी स्क्रिप्ट आपको नॉर्थ वेस्ट इंडिया में देखने को मिलती है। इसके अलावा मौर्यन आर्ट पर पर्शियन इन्फ्लुएंस देखने को मिलता है, खासकर अशोका के पिलर्स में। तो अशोका के पिलर्स जो टेपर्ड पिलर्स हैं, उसमें जो, अ, शेर बना हुआ है, जो उसमें बेल शेप्ड है, ठीक है, अगर आप इस तरीके से, okay let me show you the diagram, नहीं कहीं, हाँ ये रहा, ठीक है, इफ यू कैन सी ये है आपका पर्शियन पिलर। तो ये काफी ज्यादा सिमिलर है जो अशोक पिलर है, अ, वो काफी ज्यादा इन्फ्लुएंस्ड है पर्शियन पिलर से। तो ये जो है कहाँ से है, सीधा क्वेश्चन पूछ सकता है कि जो अशोक का पिलर्स हैं, स्कल्पचर्स हैं, खरोष्टी स्क्रिप्ट है, ये कहाँ से इन्फ्लुएंस्ड है, पर्शिया से इन्फ्लुएंस्ड है, ठीक है। सो हाँ, ये बैटल सबसे इंपॉर्टेंट है, ये आपका कई बार पूछी गई है बैटल, अ, हाइदास्पेस, जिसमें कि Persian king, uh, defeated Persian king invasion, Alexander की लड़ाई हुई थी पोरस से, पोरस को हराया इस लड़ाई में, बट पोरस को वो क्या करता है, दोबारा से राजा बना के जाता है, ठीक है, एक तरीके से कि भाई तुम यहीं के हो, मैं तुम्हें ही राजा यहाँ पर बना के जा रहा हूँ, ठीक है। ग्रीस इंडिया का कॉन्टैक्ट, अब अलेक्जेंडर की इन्वेजन से क्या होता है, ग्रीस का और इंडिया का कॉन्टैक्ट हो जाता है। अब इससे क्या होता है, अ, सेल्यूकस निकेटर जो उसका रिप्रेजेंटेटिव है, किसका, अलेक्जेंडर का, वो इंडिया में मतलब नॉर्थ वेस्ट इंडिया में रहता है, ठीक है। उसका चंद्रगुप्त मौर्य, मतलब उसकी बेटी की शादी होती है चंद्रगुप्त मौर्य के साथ, ठीक है, तो फैमिली रिलेशनशिप स्टार्ट हो गया। दूसरा जो है मेगस्थनीज इंडिका लिखता है, बुक लिखता है, तो इससे हमें उस बुक से पता लगता है कि उस समय की सोसाइटी, पॉलिटी, एडमिनिस्ट्रेशन, मिलिट्री, सबके बारे में हमें जानकारी मिलती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, तो हमें बुक के बारे में पता लगा। तीसरा इन्फ्लुएंस क्या आता है ग्रीक्स का, आर्किटेक्चर पर, ठीक है, आर्किटेक्चर पर जो है उसका इन्फ्लुएंस देखने को मिलता है। ट्रेड एक्सपेंशन होता है, गंधार आर्ट जिसको हम कहते हैं, गंधार स्कूल ऑफ आर्ट, वो काफी ज्यादा ग्रीक से इन्फ्लुएंस्ड है। बाद में चलकर हम देखेंगे गौतम बुद्धा को बहुत बहुत स्पेसिफिकली मेंशन किया गया है, एक एक फीचर बहुत क्लियरली मेंशन किया गया है, ड्रेपरी का स्टाइल, इवन शॉल जो ड्रेप किया गया है उसमें फाइन चीजों को दिखाया गया है, ठीक है। ये जो फाइननेस है आर्किटेक्चर में, ये वहीं से आपकी आती है, ठीक है। Then so western invasion vulnerability, एक चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट होती है, ये चीज हो जाती है कि ये जो नॉर्थ वेस्ट का रीजन है ये वल्नरेबल है। जे जो भी राजा पूरी हिस्ट्री में, ठीक है, मतलब अगले ढाई हजार साल की हिस्ट्री में आज तक भी हम कह सकते हैं कि जितने इन्वेजन है वो वहीं से हैं, और जिसने उस पर्टिकुलर रीजन को कंट्रोल में कर लिया, नॉर्थ वेस्ट रीजन को, वो दिल्ली में या कह लीजिए सेंटर में पावर में रहेगा। अगर जो कंट्रोल नहीं कर पाया फिर वो हमेशा से ट्रबल्ड एरिया है, ठीक है, वहीं से इन्वेजन होंगे, ठीक है। सो यस, बिल्कुल ठीक है। तो ये, ये आप देख सकते हैं अलेक्जेंडर का जो इन्फ्लुएंस था यहां पर पहुंच गया है, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट इंडिया में पहुंच गया है। ओके, ईरानियन इन्वेजन, सो ये हमने डिस्कस कर लिया लगभग, इसमें बहुत ज्यादा कुछ खास नहीं है, but this you can read, just have a look, ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया, इन्वेजन, डेरियस कॉन्टैक्ट्स, इंडियन सैट्रपी, ये क्या क्या जो है मिलिट्री सर्विस में इंडियंस आने लगे, ठीक है, पर्शियन आर्मी में, ठीक है, इनकम बेसिस सिंध, नॉर्थ वेस्ट, मतलब जो सिंध का रीजन है, नॉर्थ वेस्ट का रीजन है, वो पर्शियन रूलर्स के अंतर्गत आने लगा। हमारी वीकनेस एक्सपोज हुई, एडमिनिस्ट्रेटिव इन्फ्लुएंस आया उनका, यूनिफिकेशन कैटलिस्ट, ठीक है। बाद में चलकर हम देखेंगे जैसे कुषाण एम्पायर है वो इसी पर्टिकुलर रीजन को कंट्रोल करता है, फिर पावर सेंटर बिहार से यहां की तरफ शिफ्ट होता है, फिर उधर की तरफ जाता है। तो ये मतलब कह लो कि जैसे ही एक पर्टिकुलर रूलर इस रीजन में कंट्रोल करता है तो वो पूरा का पूरा इंडिया को कंट्रोल कर पाता है, ठीक है, मतलब India in the sense north India को मेनली। ट्रेड बूस्ट, ठीक है, ये हमने डिस्कस कर लिए सारे पॉइंट, आर्ट एंड आर्किटेक्चर, ये भी मैंने आपको, ये ब्रीफली मैंने सारे पॉइंट आपको बता दिए हैं, ठीक है। खरोष्टी स्क्रिप्ट के बारे में बता दिया है, कॉइनेज टेक्निक्स के बारे में बता दिया है, ठीक है। Macedonian invasion, Greek invasion, Alexander the Great, Seleucus one Nicator, हमने ग्रीको बैक्ट्रियन डायनेस्टी, ठीक है, ग्रीको बैक्टीरियन डायनेस्टी के बारे में हमने डिस्कस किया, expansion into north west and northern India. उसके बाद जो है कौन इनको बाहर करता है, स्काइथियंस, ठीक है, और कुषान्स। स्काइथियंस या साक ट्राइब, देखो दो हैं, एक शाक्य क्लैन है जो शाक्य मुनि जो गौतम बुद्धा का क्लैन है उस वो अलग है, दोनों को कंफ्यूज मत करना। एक साक है, ठीक है, साक या Scythians, this is the same, ठीक है, साक और स्काइथियंस।
साउथ के बारे में भी करेंगे डिस्कस Ancient History में, तो वो हम सिर्फ ब्रॉडली जो पेपर्स के लिए इंपॉर्टेंट है वो कर रहे हैं डिस्कस, ठीक है। डिटेल में हमने क्लास में बहुत डिटेल में किया है कि एक पॉइंट जो है बहुत डिटेल में किया है, है ना। सो जिन्होंने मेरे साथ किया है उनको पता है ये चीज। Condition of India during that time, so अब पॉलिटिकल लैंडस्केप क्या है, ठीक है। India lacked strong central power, Magadh का एब्सेंस है, क्योंकि ये वीक होते हैं तो मगध को एक बहुत अच्छा चांस मिल जाता है इसको कंट्रोल करने का, ठीक है। तो फिर इवेंचुअली अशोक जाकर इसको पूरा का पूरा कंट्रोल कर लेता है, ठीक है। अशोक के समय तक जाते जाते ये पूरा कंट्रोल में आ चुका है, ठीक है। So ruled by Ambhi, the enemy of Porus, Takshashila, Porus kingdom, Jhelum Chenab, social conditions, people live. So battle of, ये बैटल बहुत इंपॉर्टेंट है। पोरस के साथ अलायंस, आर्मी म्यूट, आर्मी म्यूटनी कर देती है, अ, अलेक्जेंडर की कि भाई बहुत थक गए हम, वापस चलो, कहां कहां पहुंचा दिया, ठीक है। क्योंकि इंडिया के बारे में ये कहा गया कि इंडिया जो है फिर बहुत एक्सपेंडेड एरिया, बहुत बारिश है, बहुत गर्मी है, ये लोग उतनी गर्मी के लिए यूज टू नहीं है, ये भी एक रीजन दिया जाता है। So short lived ruled, superficial conquest, Mauryan eradication, Chandragupta Maurya swift conquest erased any remaining Greek control. जैसे मैंने आपको बोल-, बोला कि वो सेल्यूकस निकेटर को छोड़ के जाता है, सेल्यूकस निकेटर अपनी बेटी की शादी कर देता है चंद्रगुप्त मौर्य से, तो मैट्रिमोनियल अलायंस हो गया, ठीक है। कहानी मतलब बिल्कुल शांत हो गई अब, ठीक है। इस तरीके से उसने कंट्रोल कर लिया, ठीक है। राइज ऑफ, इसका इनडायरेक्ट कंसिक्वेंसेस क्या हुआ, मौर्य का राइज हुआ, अ, एक कैटलिस्ट के रूप में, जैसे मैंने आपको बोला कि नॉर्थ वेस्ट इंडिया भी मगध, जो कि बहुत दूर है मगध, उसके कंट्रोल में आ गया, ठीक है। इंप्रूव्ड क्रोनोलॉजी, और ये एक वो पॉइंट है जिसके बाद हम कहते हैं कि अब राइज हुआ, ठीक है। फिर मौर्यास डिक्लाइन होते हैं, फिर, अ, ले-, अ, लेटर मौर्यास या गुप्ताज आते हैं, फिर गुप्ताज का डिक्लाइन होता है, फिर हम ये कहते हैं कि Ancient History कंप्लीट हो गई है, फिर हम मेडिएवल हिस्ट्री की तरफ चले जाते हैं, ठीक है। ग्रीक राइटिंग्स, जैसे मैंने आपको मेगास्थनीज की इंडिका की बुक बताई, artist, artistic influence, Gandhara school of art, ठीक है। Scientific exchange, India learn from Greek astronomy, Greek astronomy हमने बहुत सीखी वहां से, ठीक है। Philosophical influence, uh, Indian philosophy with some adopting Hinduism, कुछ लोगों ने यहां पर आकर हिंदुइज्म भी अडॉप्ट किया, ठीक है। सो, सो मेगास्थनीज का रोल मैंने आपको बता दिया, ठीक है। कॉर्डियल रिलेशंस, ठीक है। Chandragupta Maurya, Bindusara, Ashoka the great. Chandragupta Maurya के समय पर ओ, अ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, नंदा डायनेस्टी को खत्म करना, ठीक है, सदर्न एक्सपैंड करना, ग्रीक्स को हराना, ठीक है, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट थे। अ, अशोक का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या था, कलिंग वॉर, ठीक है। अच्छा, एक इसको लेकर बहुत डाउट है, कई लोग कहते हैं कि कलिंग वॉर से चार साल पहले ही वो बुद्धिज्म में कन्वर्ट हो चुका था, ठीक है, ऐसे साक्ष्य आज के मॉडर्न हिस्टोरियंस कहते हैं, बट इस पे हम नहीं जाते हैं। अ, कलिंग वॉर के बाद उसने जो धम्म, धम्म पॉलिसी थी, जो बुद्धा की पॉलिसी है, उसको काफी ज्यादा प्रमोट किया, ठीक है, वो हम यहाँ पर देखते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, तीसरी बुद्धिस्ट काउंसिल जो है अशोक के समय पर होती है, कहाँ पर, पाटलिपुत्र में। सो ब्लड शेड सब सारी चीजें छोड़ दी, यहाँ पर दिग्विजय के बाद, मिलिट्री कॉन्क्वेस्ट के बाद धम्म विजय यहाँ पर फॉलो किया जाता है। इसके लिए बाकायदा जो है धम्म विजय की पॉलिसी, धम्म इंपीरियलिज्म, धम्म महामत्राज को अपॉइंट किया जाता है कि धम्म पॉलिसी को प्रमोट किया जा सके, ठीक है जी। मौर्यन सोसाइटी की बात करें तो वर्ण सिस्टम है, ठीक है, चार वर्गों में डिवाइडेड है। कौटिल्य अर्थशास्त्र भी इसके बारे में मेंशन करता है। कोई एविडेंस सती सिस्टम, सती का नहीं मिलता है, बट स्ट्रैबो इसके बारे में बताता है कि पंजाब के रीजन में था, ठीक है। एंटरटेनमेंट की बात करें तो hunting, acting, magic, drama, painting, ये सारी चीजें आपको मिलती हैं। और, अ, royal buildings, grand palaces admired by Greek and Chinese visitors, बहुत काफी बढ़ा चढ़ा के लिखा गया है कि बहुत भव्य महल थे, ठीक है, उस समय पर मेगस्थनीज इसके बारे में लिखता है। मेजेस्टिक सिंबल्स जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। पिलर्स, दो तरीके के स्कल्पचर्स हैं, एक तो स्टोन स्कल्पचर्स जो स्टोन्स हैं एक्चुअली में पत्थर हैं, और एक अलग से पिलर्स जो हैं यहाँ पर खड़े किए गए हैं। फिलोसफर, ठीक है, okay, Vaishali Koloha pillar first known, Sarnath pillar is the artistic masterpiece कहा जाता है, ठीक है। सिंगल लॉइन वैशाली, ये बहुत ज्यादा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं, ये वाला इंपॉर्टेंट है, बुल, रामपुरवा बुल, ठीक है, रामपुरवा पिलर। और ये आज के समय पर राष्ट्रपति, जो कह लीजिए हमारे भारत के राष्ट्रपति हैं, वहाँ पर जो है, जो आवास है राष्ट्रपति आवास, वहाँ पर ये रखा गया है, ठीक है। सारनाथ और सांची पिलर जो अभी हमारे जो कह लीजिए अशोक चक्र, जिसमें कितने स्पोक्स हैं, 24 स्पोक्स हैं, ठीक है। ये भी एक बार क्वेश्चन आपका पूछा गया है, कितने स्पोक्स हैं इस, इस अशोक चक्र में, कितने स्पोक्स हैं। सो, ये चार शेर हैं पीछे, अगर आपको याद हो नई पार्लियामेंट की बिल्डिंग बनी थी तो इसको लेकर कंट्रोवर्सी हो गई थी कि शेर ज्यादा, जो एग्रेसिव शेर हैं, माइल्ड शेर हैं, इनको लेकर कहानी शुरू हो गई थी। तो ये आपको पता होनी चाहिए कि कौन-कौन से जानवर हैं, और यहाँ पर जो है, एक शेर जो है पीछे की तरफ है, दिखाई नहीं देता है। मौर्यन रॉक कट आर्किटेक्चर की बात करें तो इसमें एक लोमास ऋषि केव बहुत फेमस है, ठीक है। बकायदा पूरा का पूरा कह लीजिए, केव है, पत्थर है, उसमें काट कर जो है बकायदा ये इस तरीके से बनाया गया है प्रेजेंट डे बिहार में, ठीक है, प्रेजेंट डे बिहार में, ठीक है। So dedicated to Ajivika sect. देखो आजीविका सेक्ट भी एक ऑल्टरनेटिव सेक्ट था, ठीक है, हिंदुइज्म के काउंटर में आप कह सकते हैं। मौर्यन स्तूपास की बात करें तो मौर्यन स्तूपास जो हैं बुद्धिज्म अच्छा, एक और चीज, स्तूप जो है बेसिकली जो बुद्धा के रेलिक्स थे उनको स्टोर किया गया, उनको रखा गया, उनको पूजा गया, तो उसको लेकर एक माउंड लाइक स्ट्रक्चर बनाया गया, ठीक है। So cylindrical base, hemispherical dome, ये इतना डिटेल में नहीं पूछता है। इसमें आपके लिए प्लीज रेफर एनसीईआरटी का चैप्टर, बुद्धिज्म और जैनिज्म पे क्वेश्चन सीधा सीधा एनसीईआरटी के चैप्टर से पूछता है। अंडरस्टैंडिंग मैंने आपको सारी दे दी है यहाँ पर, ठीक है। सांची स्तूप, ठीक है, प्रेजेंट है मध्य प्रदेश। ओके, विहार, सो मॉन्क्स के रहने की जगह है, यहीं से बिहार शब्द आया है, ठीक है, बिहार शब्द इसी विहार से आया है, ठीक है। Ashoka build this, uh, vihar in Pataliputra. Folk art की बात करें सो स्टोन स्कल्पचर्स आपको यक्ष और यक्षिणीस, यक्षीस के पटना में, मथुरा, मध्य प्रदेश में मिलते हैं। टेराकोटा अर्बन सेंटर्स में मिलता है। अ, नॉर्थर्न ब्लैक पॉलिश्ड वेयर, जैसे मैंने आपको बताया, ये एडवांस्ड पॉटरी स्टाइल, मिट्टी के बर्तन का जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। अ, अगेन रेवेन्यू सिस्टम में अब कोई वॉलेंट्री सिस्टम नहीं है, आपको बकायदा वन फोर्थ या वन सिक्स्थ जो है, अ, टैक्स देना होगा, ठीक है। कैश और काइंड में दोनों में दिया जा सकता है। मान लो किसी के पास फसल नहीं है सरप्लस, तो वो काम करेगा, जैसे महीने में हफ्ता या दस दिन उसको काम करना होगा वहाँ पर जाके, ठीक है। अ, टैक्स ऑफिशियल्स हैं, ठीक है। So this is you can read, इस पे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बहुत ज्यादा क्वेश्चन इस पे नहीं बनते हैं। उत्तर पथ, ठीक है, सो दक्षिण पथ, ठीक है, ये बेसिकली ट्रेड रूट्स के बारे में बात कर रहा है। कॉइन्स कॉल्ड रुपयाज, ठीक है, रुपाज या रुपयाज, अ, जो है यहाँ पर शुरू हो गया वर्ड यूज होना, ठीक है। ट्रेड हो गया सीरिया, इजिप्ट, ग्रीस के साथ, ठीक है, साउथ ईस्ट चाइना के साथ, ठीक है। एक्सपोर्ट क्या चीजें हो रही हैं, spices, pearls, diamond, sandalwood, ivory, textiles, ठीक है। मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन सेंट्रलाइज्ड है। यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो आपके, अ, जो है, जो इंपॉर्टेंट ऑफिशियल्स हैं उनके बारे में आप कह सकते हैं कि ये क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है। इसको थोड़ा सा देख लेते हैं। सन्निधित रॉयल ट्रेजर, सन्न मतलब पैसा, सन्न, सन्निधित, ठीक है, सन्नी देओल के पास पैसा है, अ, ठीक है। अकर, अक अध्यक्ष, ठीक है, सो ये माइंस, अ, हो गया। सुवर्ण गोल्ड हो गया। पान्य पानी, वाणी वाणिज्य, ठीक है, कॉमर्स, ठीक है। अ, कोप्यध्यक्ष फॉरेस्ट ऑफिसर, उसके बाद आपका हो गया लवण अध्यक्ष सॉल्ट डिपार्टमेंट, लावण्य, लावण्य शब्द भी कहा जाता है ना सॉल्ट के लिए, ठीक है, सो दैट इज देयर। और ये हो गया आपका मंत्रिपरिषद, मंत्रिन्स, अमात्यास।
Please have a look. इसके अलावा आपका ये हमने, हाँ, जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन बहुत क्लियरली डिफाइंड है, टू सिविल कोर्ट भी हैं, क्रिमिनल कोर्ट्स भी हैं, ठीक है, विलेज कोर्ट है, सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हैं और टॉप कोर्ट है, ठीक है। उसके अलावा एस्पियोनाज पे, स्पाइंग पे, गुप्तचर पर बहुत फोकस है, ठीक है। इस चीज को चाणक्य जो है बहुत, अ, इंपॉर्टेंट मानते हैं। Stressed by Kautilya, promote state progress, efficiency, stability. उन्होंने कहा है कि one spy at the right place at the right time is better than thousand soldiers, ठीक है। एक अच्छा गुप्तचर जो है सही जगह सही समय पर हजार सोल्जर से बेटर है, ठीक है। वो आपको सही इंफॉर्मेशन अगर सही टाइम पे पता लग गई तो आप प्रिपेयर हो सकते हैं, ठीक है। इस तरीके की बातें जो है लिखी गई हैं। और फिर आपका मिलिट्री, अ, एडमिनिस्ट्रेशन, वॉर ऑफिस, ये बहुत ज्यादा clearly infantry, cavalry, elephant, chariots, इस तरीके तक जो है इसको डिफाइन किया गया है। डिक्लाइन, तीन चार पॉसिबल डिक्लाइन है। एक अशोक की पॉलिसी नॉन वायलेंस की, इसको रीजन कहा जाता है। दूसरी कहा जाता है कि क्योंकि हिंदुइज्म डिक्लाइन में था या हिंदू, अ, बुद्धिज्म को बहुत ज्यादा प्रमोट किया जा रहा था, तो जो हायर कास्ट थी, खासकर ब्राह्मण्स थे, वो नाराज थे, तो इसीलिए जो है बाद में चलकर हम देखते हैं कि, अ, जो पुष्यमित्र शुंग है, शुंग डायनेस्टी शुरू होती है, वो लास्ट जो रूलर है मौर्य डायनेस्टी का, उसका, अ, उसका वध करते हैं, उसका कत्ल करते हैं, ठीक है। अ, ये इस चीज को बताता है। तीसरी चीज कहता है कि exploitative rule, local revolts during the Bindusara और अशोक रीन्स, तो जो कह लीजिए, अ, पेरिफेरल रूलर्स थे उन्होंने अटैक करना शुरू कर दिया, ठीक है, अ, खिलाफ में, क्योंकि बाद में चलकर वीक रूलर्स आए। ये एक पॉइंट जो है कहा जाता है डिक्लाइन ऑफ मौर्यन एम्पायर्स, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर आज का देखो मौर्यन एम्पायर के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, अ, जो क्वेश्चन आपका पूछा जाता है वो मेनली बुद्धिस्ट काउंसिल्स हैं, किसके समय पर हुई, अजातशत्रु के समय पर, ठीक है, काल अशोक, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है, और अशोक के समय पर। उसके बाद जो है आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है कि क्यों राइज किया, ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज इंपॉर्टेंट है, और सोसाइटी या जो एडमिनिस्ट्रेशन ये मैंने आपको बताई ये किस तरीके की थी, ठीक है। तो ये था आज का सेशन। सेम स्लाइड्स मैं पीडीएफ में भी दे दूँगा, ठीक है। एसएसबी की प्रिपरेशन, ठीक है, एसएसबी की प्रिपरेशन हम करा रहे हैं, एक सेशन ऑलरेडी चल रहा है मॉर्निंग में, अ, जो है, अ, एक सब कॉमन स्टूडेंट्स का ग्रुप है जो ऑलरेडी रिकमेंड हो चुके हैं, कॉन्फ्रेंस आउट हैं, ठीक है, काफ़ी एक्सपीरियंस है, उनका पूरा एक ग्रुप है, उसमें हम काफ़ी डिटेल में उसके बारे में चर्चा करते हैं। पर्सनल इंटरव्यू मैं खुद सेशन वो लेता हूँ। एनीवेज वो यहाँ पर नहीं है। कल इसी टाइम पर 6 बजे जो है हम डिस्कस करेंगे Ancient History part 2। I hope आपको अच्छा लगा। अ, थोड़ा सा हैवी था, अ, बहुत सारे फैक्ट्स, बहुत सारी इंफॉर्मेशन थी, मैंने बहुत कोशिश करी कि मैं इसको जितना कंसाइज हो सकता है, जितना इंपॉर्टेंट चीजें हम डिस्कस कर सकते हैं, जितना चीजें याद कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको इंडस वैली सिविलाइजेशंस में हर जो इंपॉर्टेंट सिटी है या इंपॉर्टेंट प्लेस है उससे रिलेटेड कहानी बताने की कोशिश करी, इसको भी हमने याद करने की कोशिश करी, समझने की कोशिश करी। तो आई होप ये आपको समझ आया होगा। ये चीजें इंपॉर्टेंट वाली ही चीजें हमने डिस्कस करी हैं और बहुत ज्यादा डिटेल में हम नहीं गए हैं। इतना एटलीस्ट आप पढ़ के जाएंगे तो ट्रस्ट मी पेपर में आपको काफी अच्छा लगेगा, आप क्वेश्चन को समझ पाओगे, क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाओगे। ठीक है, अगर आपने Ancient History बिल्कुल भी नहीं पढ़ा, इतना एटलीस्ट जरूर पढ़ के जाइएगा। ठीक है जी, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू। कल सेम टाइम सेम प्लेस मिलते हैं। ऑफलाइन एसएसबी प्रिपरेशन के लिए I am staying in Delhi, so you are most welcome if you want to come. ठीक है, चलिए आप Team Nishtha ऐप पर जाइए, Team Nishtha ऐप डाउनलोड कीजिए, उस पर मैसेज कीजिए, आई विल रिप्लाई. ठीक है, और वहां पे आपको मेरा कॉन्टैक्ट नंबर भी मिल जाएगा। ठीक है, और, और मेरा आपका कॉन्टैक्ट नंबर भी मिल जाएगा। ठीक है जी, thank you so much, take care.